Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 17th of October 2023. तो गाइस आज है तारीख 17 October 2023 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज के important news and editorial discussion को। लेकिन लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है सिनाई पेनिनसुला को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2018 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा है, इस टॉपिक के बारे में कई बार हम लोगों ने डिस्कशन किया हुआ है, तो आप आराम से इस क्वेश्चन का उत्तर दे सकते हो। सवाल यह है कि एक टर्म है टू स्टेट सॉल्यूशन, ये टर्म कभी-कभी न्यूज़ में देखने को मिलती है, लेकिन किस देश के कॉन्टेक्स्ट में इस टर्म का यूज़ किया जाता है उस देश का नाम आपने बताना है। Option number A China, B Israel, C Iraq या फिर डी यमन। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों कई सारे लोग थंबनेल में जो वो टाइटल लिखा हुआ है उसको पढ़कर विश्वास नहीं कर रहे होंगे कि ऐसा भी कुछ हो सकता है। वैसे बिल्कुल बेसिक से समझते हैं कि एग्जैक्टली पूरा का पूरा मैटर क्या है। दोस्तों दुनिया में जो सबसे टॉप की स्पेस एजेंसी है वो कौन सी है? सबको पता है कि हाँ नासा है, ये अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। लेकिन इसके बाद कई सारी और भी स्पेस एजेंसियाँ आती हैं, लेकिन इसी प्रकार की स्पेस एजेंसी भारत के पास में भी है जिसका नाम है इसरो, ठीक है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। और दोस्तों अगर हम दोनों स्पेस एजेंसीज़ को आज के समय पर कंपेयर करते हैं तो आपको पता है कि नासा काफ़ी ज़्यादा आगे है, नो डाउट। नासा के जो आज के समय के मिशंस हैं या फिर इनकी जो टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी ज़्यादा एडवांस आपको देखने को मिल जाती है as compare to the other space agencies. उन अदर स्पेस एजेंसी में हमारा इसरो भी आ जाता है। लेकिन ये भी पता होगा कि नासा इतना आगे कैसे है। आगे इसलिए है क्योंकि इनका जो बजट है वो भी तो बहुत ज़्यादा है ना। आपको बजट का डिफरेंस भी पता होना चाहिए।
अगर आप बजट को देखते हो, मैं आपको 2023 का डेटा बताता हूँ कि 2023 के अंदर दोनों का बजट का डिफरेंस क्या है। पता है इसरो के पास में कितना बजट है? हमारे इसरो के पास में 10,530 करोड़ का बजट है बस 2023 के अंदर में, जबकि नासा के पास में वन लाख नाइन्टी थाउजेंड करोड़ से भी ज़्यादा का ये बजट है। वन लाख नाइन्टी थाउजेंड करोड़, ये बहुत बड़ा अमाउंट हो गया। तो बजट जाता है, ऑब्वियस ही बात है, उसकी वजह से टेक्नोलॉजीज ज़्यादा हैं, एडवांस लेवल के मिशंस आपको देखने को मिल जाते हैं। ये तो मैंने बस खाली एक छोटा सा कंपैरिजन करके यहाँ पर आपको बताया है। लेकिन उसके बाद अभी के समय पर जो लगातार न्यूज़ आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं उसमें आपने एक हेडिंग ज़रूर से देखी होगी। क्या हेडिंग देखी है? NASA wants to buy ISRO's cheap and high efficient technology. जो हमारी इसरो की टेक्नोलॉजी है वो नासा खरीदना चाहता है। ये बात कौन बोलकर चला गया, कैसे यहाँ पर इस मीडिया के अंदर में इसको कवरेज मिला है? देखो, जो हमारे इसरो के चीफ हैं एस सोमनाथ जी, इन्होंने यहाँ पर खुद मीडिया के अंदर में आकर ये स्टेटमेंट दिया है और यहाँ पर मेंशन किया है कि नासा हमारी इस टेक्नोलॉजी को, स्पेशली चंद्रयान थ्री वाली टेक्नोलॉजी को खरीदना चाहता था। खरीदना चाहता था का मतलब क्या है? क्या ये सिनेरियो पूरा पास्ट का है? हाँ बिल्कुल, अभी मैं इसके बारे में पूरा डिस्कशन करूंगा। पहले उससे आप सो, सोर्सेज देख सकते हो, Times of India, live में टाइम्स ऑफ इंडिया, उसके अलावा बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स आपको यहाँ पर इस प्रकार से देखने को मिल जाते हैं जहाँ पर आपको मेंशन हुआ हुआ नज़र आएगा कि इसरो के जो चीफ हैं उन्होंने अपना स्टेटमेंट दिया है और बताया है कि किस प्रकार से यहाँ पर जो नासा है वो इसरो की यहाँ पर ये चंद्रयान थ्री वाली टेक्नोलॉजी को परचेज़ करना चाहता था। अब दोस्तों बात है यहाँ पर ये अगस्त के महीने की, ठीक है, अगस्त 2023 की। ये महीना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी था। हमारा चंद्रयान थ्री लैंड भी किया साउथ के मून के साउथ पोल पर, सबको पता है। अब दोस्तों जो ये हमारा मिशन चल रहा था ना, उस दौरान जो नासा के साइंटिस्ट हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि जो हमारी स्पेस एजेंसीज होती हैं ना, उनकी कई सारी लैबोरेटरीज होती हैं, कई सारी लैब्स होती हैं। तो नासा की भी यहाँ पर एक लैबोरेटरी है, जेट प्रोपल्शन लैबोरेटरी। ये लैबोरेटरी बहुत इंपॉर्टेंट लैबोरेटरी है, बहुत बड़ी लैबोरेटरी है, जिसका मेन काम होता है जो रोवर वगैरह हम भेजते हैं ना मार्स के ऊपर चलने के लिए, उन रोवर्स को यहाँ पर सेटल करने का काम होता है इस लैबोरेटरी का। तो इस लैबोरेटरी के कई सारे जो साइंटिस्ट हैं वो यहाँ पर विजिट करते हैं हमारे इसरो के हेडक्वार्टर को, ठीक है, बैंगलोर के अंदर में जो हेडक्वार्टर्स है वहाँ पर आते हैं। और उसके बाद में हमारा चंद्रयान थ्री मिशन चल ही रहा था उस समय पर, आपको पता है। और उस चंद्रयान थ्री के मिशन से ये काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हुए ये सभी लोग। इंप्रेस होने के पीछे के दोस्तों कई सारे ठोस रीज़न है। सबसे पहला रीज़न है कॉस्ट एफिशिएंट। इतने सस्ते दाम में मून पर, चांद के ऐसे पोर्शन पर पहुंच पाना जहां पे आज तक कोई नहीं पहुंच पाया। तो चंद्रमा के डार्केस्ट पॉइंट पर यहाँ पर इंडिया ने पहुंच कर दिखाया अपने चंद्रयान थ्री मिशन के माध्यम से। तो पहली चीज़ यहाँ पे दोस्तों जो हमने ये मिशन कंडक्ट किया ये कॉस्ट एफिशिएंट था, बहुत ही ज़्यादा कम दाम में हमने ये काम किया। दूसरा, ये जो, जो टेक्नोलॉजी थी ये एफिशिएंट टेक्नोलॉजी थी।
रिलायबल थी, जिस पे हम लोग यहाँ पर विश्वास कर सकते थे। तो इन चीज़ों को यहाँ पर देखा और इस चीज़ों से यहाँ पे क्या हुआ, नासा के जो साइंटिस्ट हैं वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हुए जब वो इसरो के हेडक्वार्टर को विज़िट किए। और इम्प्रेस होते हुए यहाँ पर उन्होंने क्या बोला, क्योंकि हमारे जो इसरो के जो साइंटिस्ट हैं, हमारे चीफ हैं, उन्होंने बोला कि ठीक है आप देखो इस मिशन को, इसमें कोई सुधार की ज़रूरत है तो बताओ। तो जो नासा के साइंटिस्ट हैं उन्होंने यहाँ पर कुछ बोला नहीं, उन्होंने बोला कि नहीं, यहाँ पे कुछ कहने के लिए नहीं है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, यह मिशन बढ़िया से यहाँ पर लैंड करेगा। साथ ही साथ में यहाँ पर उन्होंने ये भी बोला कि जो हमारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जो हमने इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करे हैं अपने चंद्रयान थ्री के अंदर में, वो काफ़ी देखने में ब्यूटीफुल हैं, बहुत सस्ते हैं, जिस तरीके से हमने इसको बिल्ड किया है इसकी टेक्नोलॉजी बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट है। फिर उसके बाद में वो साइंटिस्ट पूछते हैं हमारे इसरो के चीफ से कि आपने ये टेक्नोलॉजी कैसे बनाई है, कैसे बिल्ड की है, क्यों नहीं चाहते कि आप यहाँ पर ये जो टेक्नोलॉजी है इसको अमेरिका को सेल कर दो। तो उन्होंने सीधा सीधा यहाँ पर क्वेश्चन पूछा कि आप क्यों नहीं यहाँ पर ये सेल कर सकते, आप सेल भी तो कर सकते हो, अमेरिका को ये टेक्नोलॉजी बेच दो, सीधी सी बात है। लेकिन इसके ऊपर अभी कोई भी स्टेटमेंट नहीं दिया गया है। ऐसा नहीं है कि हम लोग ये टेक्नोलॉजी बेचने जा रहे हैं, कोई यहाँ पर डील हो चुकी है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। बस खाली ये इसरो ने यहाँ पर अपने इसरो के जो साइंटिस्ट हैं स्पेशली उनका यहाँ पर ये स्टेटमेंट था। और ये बात खुद जो इसरो के चीफ हैं एस सोमनाथ जी, उन्होंने यहाँ पर मीडिया के अंदर आकर बोली है। इनका वीडियो वगैरह आप लोगों ने देखा भी होगा। तो ये आर्टिकल पिछले एक दो दिनों से लगातार न्यूज़ में था, सोचा यहाँ पर इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। पहले ही सोचा था मैंने थंबनेल क्रिएट करूँगा, आज फाइनली यहाँ पर थंबनेल बनाकर आपके साथ में इसका जो प्रॉपर डिस्कशन है वो यहाँ पे हो सका है ना। तो चलिए आते हैं अगले आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल हमारा जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्या बात की जा रही है, Supreme Court refers electoral bond case to a five जज कॉन्स्टिट्यूशन बेंच। अब आपको पता होगा जो ये इलेक्ट्रल बॉन्ड का जो एक केस चल रहा है लंबे समय से, अभी इसके ऊपर कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया है। नाउ फाइनली यहाँ पर अभी पांच जज की जो बेंच है उनको यहाँ पर ये केस ट्रांसफ़र कर दिया है। तो अब सुप्रीम कोर्ट के पांच जज बैठेंगे और इलेक्ट्रल बॉन्ड का जो ये पूरा मुद्दा है इसकी सुनवाई करेंगे और जो भी यहाँ पर इनका ऑर्डर आएगा वो हमारे सामने निकल कर आ जाएगा, तब यहाँ पर डिस्कशन होगा। क्योंकि अभी ये केस अभी गया नहीं है बेंच के पास में, सुनवाई होगी प्रॉपर, तो उसके बाद जो भी डिसीजंस होंगे तब बाद में हमें पता चलेंगे। तो ये कब पूरा केस की सुनवाई की जाने वाली है, तो दोस्तों यहाँ पर इकतीस अक्टूबर तक के लिए यहाँ पर इसको लिस्ट कर दिया गया है। ठीक है, थोड़ा समय लगेगा यहाँ पर इस पर्टिकुलर केस को देखने में। अब ये मैटर है क्या, इलेक्ट्रल बॉन्ड केस क्या था ये केस, इसके बारे में थोड़ा बेसिक डिटेल जानते हैं, इंपॉर्टेंट है। दोस्तों पहली चीज़ तो आपको बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए। ये जो इलेक्ट्रल बॉन्ड्स हैं ये क्या है, आपको पता होगा जो भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं आज के समय पर चुनाव में खड़ी हैं, इनके पास में एक मोटा डोनेशन आता है, बहुत सारा पैसों का डोनेशन आता है, बहुत सारी फंडिंग आती है इनके पास में। और वो जो डोनेशन होता है ना वो इसी इलेक्ट्रल बॉन्ड के ज़रिए आता है। इलेक्ट्रल बॉन्ड एक प्रोसेस है जिस प्रोसेस के तहत आप, मैं, कोई इंडस्ट्रियलिस्ट और कोई बड़ा यहाँ पर व्यक्ति, वो सब अपनी पसंदीदा पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दे सकते हैं, पैसा प्रोवाइड करवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या है, इलेक्ट्रल बॉन्ड में यहाँ पर प्रॉब्लम ये बताई जा रही है कि कोई भी यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन है वो पब्लिकली अवेलेबल नहीं होती है। भाई किसने कितना रुपया किस पॉलिटिकल पार्टी को दिया है ये कुछ भी नहीं पता चलेगा किसी को भी, सारी चीज़ें गुप्त रहती हैं यहाँ पर। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इससे बहुत सारे कंसर्न्स पैदा होते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला गया। और इसी चिंता की वजह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर में कुछ पिटीशंस यहाँ पर जारी की गई और उन याचिकाओं के अंदर पता है क्या मांग की गई? उन याचिकाओं में सीधा सीधा यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट से बोला गया कि सर जो ये इलेक्ट्रल बॉन्ड्स हैं ना, इन इलेक्ट्रल बॉन्ड्स में 95% जो इलेक्ट्रल बॉन्ड्स हैं वो केवल और केवल एक ही पॉलिटिकल पार्टी के फेवर में बेचे जा रहे हैं, या केवल और केवल एक ही पॉलिटिकल पार्टी को सबसे ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है इन इलेक्ट्रल बॉन्ड्स की वजह से। तो इस प्रकार से यहाँ पर केस उठा। उसके अलावा सीपीआई एम ने भी यहाँ पर इस मुद्दे को उठाया था, वो भी यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट पहुँच गए। उनका भी कहना था कि भाई यहाँ पर पॉलिटिकल डोनेशन जो हो रहा है ना, ये अनलिमिटेड डोनेशन हो रहा है, बहुत ज़्यादा पैसों का डोनेशन हो रहा है, क्योंकि हमारे पास में इन्फॉर्मेशन निकल कर आ नहीं रही है, पब्लिकली कुछ भी नहीं पता चलता किस पार्टी को कितना डोनेशन मिला है, कुछ तो इन्फॉर्मेशन हमारे पास में होनी चाहिए थी ना। तो ये थोड़ा यहाँ पर चिंता का विषय है। तो इसी मैटर को देखते हुए जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं डी वाई चंद्रचूड़ जी, इन्होंने यहाँ पर इस पर्टिकुलर केस को यहाँ पे ट्रांसफ़र कर दिया है पांच जज की बेंच के पास। तो पांच जज बैठेंगे, पूरे केस को डिस्कस करेंगे, देखेंगे यहाँ पर क्या दिक्कतें हैं क्या नहीं दिक्कतें हैं, फिर उनका ऑर्डर आएगा, तब यहाँ पे वो डिस्कशन भी हम लोग करेंगे। लेकिन ये दोस्तों जो आर्टिकल था ना, ये आर्टिकल हमारे एग्जाम के लिए काम का नहीं है, आपको ही पता है इसमें से कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन निकल कर नहीं आएगी, लेकिन इसका बैकग्राउंड डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। बैकग्राउंड डेटा क्या होता है जो आप स्क्रीन पर नीचे की साइड में देख पा रहे होंगे। एग्जामिनेशन में अगर कहीं से क्वेश्चन पूछा गया तो यहीं से पूछा जाएगा कि इलेक्ट्रल बॉन्ड एग्जैक्टली होते क्या हैं, क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या इसके नुकसान हैं, गवर्नमेंट ने अपना क्या स्टैंड लिया, ये सारी बातें आपने पता होनी चाहिए। क्योंकि सिलेबस के अंदर में जीएस पेपर नंबर टू के अंदर कई सारे पॉइंट्स हैं, government policies, interventions, elections, transparency, accountability, सभी के पॉइंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो दोस्तों इलेक्ट्रल बॉन्ड एक प्रकार का इंस्ट्रूमेंट है जिस इंस्ट्रूमेंट के माध्यम से हम अपनी पॉलिटिकल पार्टीज़ को डोनेशन दे सकते हैं, अपनी पसंदीदा पॉलिटिकल पार्टी को। ये जो बॉन्ड है ना, ये कुछ रुपयों के लिए जारी किया जाता है। एक हज़ार रुपये का बॉन्ड मिलता है, दस हज़ार रुपये का, एक लाख रुपये का, दस लाख रुपये का, एक करोड़ रुपये का भी बॉन्ड होता है और इसकी कोई भी मैक्सिमम लिमिट नहीं है। कितना भी पैसा आप डोनेट कर सकते हो किसी पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी को। ये बॉन्ड दिखता कैसा है, आओ मैं आपको एक फ़ोटो दिखाता हूँ। दोस्तों कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये इलेक्ट्रल बॉन्ड नज़र आता है। कहोगे ये कागज़ है, हाँ बिल्कुल। कहाँ से परचेज़ करना पड़ता है? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से, एसबीआई से, ठीक है। तो एसबीआई यहाँ पर एसोसिएटेड बैंक है, एसबीआई यहाँ पर यहाँ पर ये बॉन्ड जारी करता है। तो अगर आपको लगता है कि हाँ आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन देना चाहते हो तो इसकी एक डेट आती है, पर्टिकुलर टाइम आता है इसका, ठीक है, कि भाई यहाँ पर ये जो बॉन्ड है ये देने शुरू कर दिए गए हैं, कुछ समय तक दिए जाते हैं। तो जिस समय पर यहाँ पर टाइम आ जाएगा, आप अगर चाहते हो देना तो आप एसबीआई में जा सकते हो। एसबीआई में जाकर आपने ये बॉन्ड परचेज़ करना है। फॉर एग्जांपल ये जो बॉन्ड है एक हज़ार रुपये का आपको दिख रहा होगा, तो एक हज़ार रुपये आप दोगे बैंक को, उसके बदले में आपको ये बॉन्ड मिल जाएगा। ये बॉन्ड यहाँ पे पंद्रह दिन तक वैलिड रहेगा। कितने? पंद्रह दिन तक वैलिड रहेगा। पंद्रह दिन बाद यहाँ पर इस एक्सपायर हो जाएगा, कोई वैल्यू नहीं रहेगी। तो इस पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपने क्या करना है, ये जो कागज़ आपको मिल जाएगा, इस कागज़ को ले जाकर अपनी पसंदीदा पॉलिटिकल पार्टी को दे देना है, जिसको भी आप देना चाहते हो। वो पॉलिटिकल पार्टी यहाँ पर उस बॉन्ड से पैसे को विड्रॉ कर लेगी। ये पूरा का पूरा प्रोसेस चलता है इलेक्ट्रल बॉन्ड में। तो पांच स्टेप्स होते हैं दोस्तों। अब इन पांच स्टेप्स को दोबारा से कवर करते हैं कि कैसे इस प्रोसेस को रखा जाता है। पहले तो एक नोटिफाइड बैंक को चूज़ कर लिया जाएगा कि कौन से बैंक के माध्यम से बॉन्ड जारी कर जाएंगे। जैसे यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को यहाँ पर चूज़ किया गया, ये एक नोटिफाइड बैंक हो गई, ठीक है। अब वो नोटिफाइड बैंक ही क्या करेगी, आपको इलेक्ट्रल बॉन्ड देने का काम करेगी। जो डोनर होगा, जो यहाँ पर पैसा डोनेट करेगा, वो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा उसे, पहले एसबीआई जाओ, इलेक्ट्रल बॉन्ड को परचेज़ करो। इलेक्ट्रल बॉन्ड जब आप परचेज़ करोगे तो आपका पेमेंट कैश में नहीं होगा, आपको चेक से या डिजिटल पेमेंट्स यहाँ पे करने पड़ेंगे। फिर आपको मिल जाएगा वो पर्चा, वो बॉन्ड आपको यहाँ पे ले जाकर अपनी मन पसंदीदा पार्टी को दे देना है वो बॉन्ड, अपने एक स्पेसिफाइड टाइम फ्रेम में, जैसे पंद्रह दिन की लिमिट है तो उस टाइम पीरियड के अंदर में ये बॉन्ड ले जाकर दे देना है। फिर वो जो पॉलिटिकल पार्टी है उसको बॉन्ड मिल जाएगा, वो यहाँ पे अकाउंट में डिपॉजिट करके वो सारी की सारी जो यहाँ पर इन्फॉर्मेशन या जो अमाउंट है वो यहाँ पर विड्रॉ कर सकेगी। तो मतलब ये जो बात है ये केवल आपको पता है कि आपने किस पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दिया है, और उस पॉलिटिकल पार्टी को पता है कि हमारे पास में कितना डोनेशन आया है। पब्लिकली कोई इन्फॉर्मेशन हमारे पास में नहीं आई कि भाई इस पार्टी के पास में इतना अमाउंट आया, इतना पैसा इकट्ठा हो गया, कोई इन्फॉर्मेशन बाहर नहीं आती है। समझ गए? ये सारी की सारी डिटेल्स इलेक्टोरल कमीशन के पास में भी रहती हैं, पॉलिटिकल पार्टी के पास में भी रहती हैं, और जो डोनेशन कर रहा है उसको भी पता है इसके बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर ये सारी की सारी डिटेल्स बहुत ही ज़्यादा सिक्योर्ड हो जाती हैं। तो इस वजह से बोला जाता है कि जो रूलिंग पार्टी है उनके पास में सबसे ज़्यादा जो है डोनेशन आ रहा है। तो ये जो बॉन्ड होते हैं इलेक्ट्रल बॉन्ड, इसकी लिमिट मैंने आपको बता दिया है, ये एग्जैक्टली लिमिट है एक करोड़ या बिना किसी मैक्सिमम लिमिट के आप कितना भी अमाउंट डोनेट कर सकते हो। स्टेट बैंक से यहाँ पर ये सारा का सारा काम किया जाएगा, जैसे मैंने आपको ये बताया। अब क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर ये भी है, इसके लिए कुछ मंथ जारी किए जाते हैं, कुछ महीनों में यहाँ पर बॉन्ड इशू किया जाता है, तब यहाँ पर नोटिफिकेशन ऑलरेडी ऑलरेडी आ जाता है कि भाई इलेक्ट्रल बॉन्ड जारी कर दिए गए हैं, देना स्टार्ट कर दिया गया है, तब लोग जाकर यहाँ पर परचेज कर सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, मान लो यहाँ पर एक एक अकेला पर्सन है, वो अगर बॉन्ड परचेज करना चाहता है तो क्या कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। या कोई कंपनी है, कोई जॉइंटली या इंडिविजुअल दूसरे के साथ में कोई दूसरे लोग मिले पड़े हैं आपस में ग्रुप के साथ में वो परचेज़ करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर परचेज़ कर सकते हैं, ऐसी कोई भी इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन जो डोनर का नेम होता है ना, वो भी इस बॉन्ड पर नहीं लिखा जाता, उसका नाम तक नहीं पता चलेगा कि भाई किसने ये डोनेशन दिया है, ठीक है। तो इसी वजह से यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की साइड से स्टेटमेंट भी आता है, कई बार यहाँ पर जो ये इलेक्ट्रल बॉन्ड है ना, इसका गलत उपयोग हो सकता है, मिसयूज़ हो सकता है, इस प्रकार के जो पॉइंट्स हैं वो भी यहाँ पर उठाए जाते हैं। मिसयूज़ कैसे हो सकता है? सबसे पहला मिसयूज़ है इसका एनोनिमिटी। एनोनिमिटी का मतलब यहाँ पर यह है क्योंकि अभी ना ही डोनर की इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, किसने यहाँ पर ये पेमेंट किया है, वो पेमेंट यहाँ पे कोई कंपनी हो सकती है बड़ी सी, कोई कॉर्पोरेट हो सकता है, कोई इंडिविजुअल हो सकता है, ठीक है, उसकी इन्फॉर्मेशन भी नहीं है, ना ही पॉलिटिकल पार्टी की इन्फॉर्मेशन है भाई किसके पास में डोनेशन कहाँ से आया है, कुछ नहीं पता चल रहा। तो पहली चीज़ तो ये इन्फॉर्मेशन हमारे पास में होनी चाहिए, ठीक है, ऐसा यहाँ पे पॉइंट उठाया गया। दूसरा, यहाँ पे सरकार ने ना इसी पॉइंट को डिफेंड किया। सरकार ने बोला कि देखो नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, सरकार ने बोला कि जो ये पार्टीज़, जो भी इलेक्ट्रो, जो भी पॉलिटिकल पार्टी, देखो हर किसी पॉलिटिकल पार्टी को ये डोनेशन नहीं मिल सकता। किस पॉलिटिकल पार्टी को मिलता है? Only parties registered under the representative of the people act 1951। देखो 1951 का एक कानून है representative of the people act. कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर इस कानून के अंदर में रजिस्टर्ड है तभी उसको इलेक्ट्रल बॉन्ड के तहत डोनेशन मिल सकता है। लेकिन इतनी बात यहाँ पर कह सकते हो केवल और केवल काम में नहीं आएगी। इसके बाद एक और पॉइंट ध्यान रखना होगा। पॉइंट यहाँ पर यह भी है कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को पहली बात तो इस वाले एक्ट में रजिस्टर होना पड़ेगा, साथ ही साथ में यहाँ पे जो कोई प्रीवियस इलेक्शन, जो भी पहला इलेक्शन हुआ होगा, मतलब जो भी यहाँ पर लास्ट इलेक्शन होगा, उसमें कम से कम वन परसेंट वोट यहाँ पे उनको सिक्योर करने पड़ेंगे। और वन परसेंट वोट यार हर एक पॉलिटिकल पार्टी सिक्योर कर जाती है आराम से। तो अगर ये कंडीशंस हैं, ये कंडीशंस पॉलिटिकल पार्टी ने फुलफिल कर ली, तो उसको इलेक्ट्रल बॉन्ड के ज़रिए ये डोनेशन दिए जा सकते हैं। तो सरकार ने यहाँ पर ये डिफेंड किया कि यहाँ पे कोई फ्रॉड नहीं हो रहा है। दूसरी बात, यहाँ पे सरकार ने एक चीज़ और बोली कि ये जो इलेक्ट्रल बॉन्ड के ज़रिए पैसा आ रहा है ना, यहाँ पर ब्लैक मनी का कोई रोल नहीं है, केवल वाइट मनी ही इन बॉन्ड्स के अंदर इन्वॉल्व है, क्योंकि सारा का सारा पेमेंट चेक और डिमांड ड्राफ्ट से किया जा रहा है, तो ब्लैक मनी का भी कोई चक्कर नहीं है। तो इस चक्कर में यहाँ पर जो ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है इलेक्ट्रल बॉन्ड का, ये अपनी जगह पर सही है। यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है उसको निकालने की ज़रूरत नहीं है। तो हमेशा जो यहाँ पर इल्ज़ाम लगे हैं इलेक्ट्रल बॉन्ड स्कीम के ऊपर में, वो इसके एनोनिमिटी को लगे हैं कि यानी कि जो इन्फॉर्मेशन है वो छुपाई नहीं जानी चाहिए। भाई फंड तो यहाँ पे डोनेशन तो पब्लिक की साइड से आ रहे हैं, तो उनके पास में पता होना चाहिए कि कहाँ से कितना डोनेशन और कितना अमाउंट यहाँ पे इकट्ठा किया है किस पॉलिटिकल पार्टी ने, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर केस की यहाँ पर सुनवाई हो रही है, देखते हैं आगे का इस मैटर को लेकर जो सारे के सारे डिसीजन है सुप्रीम कोर्ट के आते हैं, आएंगे तो आपके साथ में ऑलरेडी डिस्कस कर लिए जाएंगे। I hope आपको अच्छे से जो क्लैरिटी इस आर्टिकल को लेकर मिल चुकी है। अगले आर्टिकल पर आते हैं ना दोस्तों। नेक्स्ट आर्टिकल पर बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो, आपके पास में बढ़िया चांस है इसको ज्वाइन करने का। पेड ग्रुप को ज्वाइन करने पर आपको फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पे डेली करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल अभी हम लोगों ने इलेक्ट्रल बॉन्ड का आर्टिकल डिस्कस किया, लेकिन वो आर्टिकल इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको पता है, जो उसका बैकग्राउंड डेटा है, क्वेश्चन बना तो वहाँ से बनेगा। तो उस वाली बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन को लिखते लिखते आप परेशान हो जाओगे, नोट्स बनाते बनाते यहाँ पर बहुत सारी डिटेलिंग्स इकट्ठी हो जाएंगी, तो उसके लिए बहुत टाइम भी चाहिए और हमें बाकी बुक्स भी तैयार करनी है। तो आपको एक बहुत अच्छा सोल्यूशन आ जाता है कि डेली बेसिस पे आपको ए फोर शीट के साइज़ पर सारा का सारा कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाता है प्रिंटेड फॉर्म में, ठीक है। और ये जो दोस्तों पीडीएफ मिलती है ये प्रिंटेबल होती है, यानी कि चाहो तो आप इसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हो। दूसरी बात, ये पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होती हैं, दोनों भाषाओं में आप ये कंटेंट को प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। इसका प्रिंट आउट निकलवा के अपने पास में रख कर उसको कभी भी पढ़ सकते हो, या फिर ग्रुप में सारा कंटेंट पड़ा हुआ है। होता नहीं है कि यार हमारी पीडीएफ इधर उधर हो जाती है मोबाइल में, या ऑनलाइन रखते हैं या कैसे रखते हैं, उसकी टेंशन खत्म हो जाती है। इस ग्रुप में सारा कंटेंट डेट वाइज पड़ा हुआ है, तो आप किसी भी डेट का पर्टिकुलर कंटेंट ओपन करके पढ़ सकते हो। टॉपिक वाइज भी पड़ा हुआ है, तो आप किसी भी टॉपिक को सर्च करके भी यहाँ पर पढ़ सकते हो।
सीधा आपने किसी भी तारीख का पीडीएफ डाउनलोड किया, पढ़ा, पढ़ने के बाद में डिलीट कर दिया, नो टेंशन, क्योंकि आप कई बार डाउनलोड कर सकते हो उस ग्रुप से। ये सिक्योरिटी आपको यहाँ पे इस ग्रुप के अंदर में मिल जाती है। और इस ग्रुप को ज्वाइन करने की जो फ़ी है दोस्तों वो बहुत ही मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. आपने केवल एक ही बार इन्वेस्टमेंट करना है चार सौ निन्यानवे का, जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता तब तक आप उस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हो। जो भी उसमें बेनिफिट्स मिलेंगे आप उनको अवेल कर सकते हो। नाउ इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए करना क्या है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पे आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ मुझे ये ग्रुप ज्वाइन करना है। आपको वहाँ से रिप्लाई आएगा, रिप्लाई में आपको पेमेंट का प्रोसेस दिया जाएगा। लेकिन पेमेंट के प्रोसेस के साथ साथ एक इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि आपको डेमो वीडियो का लिंक मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो के लिंक को अच्छे से देख सकते हो, मतलब उस पर क्लिक करोगे तो आपको एक वीडियो ओपन होगा। पूरे वीडियो को अच्छे से देखना कि यार मुझे एग्जैक्टली क्या क्या फ़ायदे हो सकते हैं इस ग्रुप के अंदर में। फिर अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर ये इन्वेस्टमेंट करना है। ना दोस्तों आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह मेक श्योर करना वीडियो पे जो यार लाइक का बटन उसको प्रेस कर दिया करो। आज भी हमारा टारगेट फाइव के प्लस लाइक्स का है। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हो, इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे ऑलरेडी थर्टीन थाउजेंड से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। चलो आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल भी हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे क्या बात की जा रही है, court declines abortion plea, says it can't stop heart beat of a viable foetus. Matter क्या है मैं आपको समझाता हूँ। आज से कुछ दिन पहले लगातार यहाँ पर एक वेमेन जो है वो लगातार चर्चा में बनी हुई है। वो वेमेन प्रेगनेंसी के स्टेज से गुजर रही हैं, ठीक है। उनकी जो प्रेगनेंसी का स्टेज चल रहा है वो छब्बीसवां सप्ताह चल रहा है, ट्वेंटी सिक्स्थ वीक यहाँ पर चल रहा है उनके प्रेगनेंसी का। तो इस पर्टिकुलर वीक में क्या होता है, ये ना कोर्ट के अंदर में पिटीशन डालती हैं। उस पिटीशन के अंदर में इनकी मांग क्या है कि ये एबॉर्शन करवाना चाहती हैं। ये मैटर सुप्रीम कोर्ट में लंबे समय से चल रहा था। सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं डी वाई चंद्रचूड़ जी, इन्होंने यहाँ पर इन महिला की फटकार भी लगाई थी, भाई अभी तक आप कहाँ थी कि अब यहाँ पे आपने एबॉर्शन करवाना है। और ऐसे कई सारे यहाँ पर और भी बातें बोली गई थी, आपको पता है आज से तीन चार दिन पहले मैंने वो ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। तो फाइनली यहाँ पर अब कोर्ट का फाइनल स्टेटमेंट आ चुका है। कोर्ट ने यहाँ पर अबॉर्शन का जो ये पिटीशन है उसको मना कर दिया है कि भाई हम यहाँ पर अबॉर्शन करने के लिए अप्रूवल नहीं दे सकते। हम यहाँ पर एक बच्चा, एक अनबॉर्न चाइल्ड जो कि अभी जन्म नहीं लिया है, वो अच्छी खासी शेप में आ चुका है, उसकी हार्ट बीट को हम नहीं रोक सकते, उसकी जान नहीं ले सकते, उसके पास में भी जो उसके राइट्स हैं उसके भी अधिकार हैं, ठीक है, उसके अधिकारों का उल्लंघन नहीं किया जा सकता। तो ये बात सुप्रीम कोर्ट की साइड से फाइनल कर दी गई। तो अब यहाँ पर यह अबॉर्शन नहीं हो सकता। लेकिन दूसरी तरफ जो यहाँ पर पिटिशनर हैं, पिटिशनर का यहाँ पर कहना यह है, यानी पिटिशनर के काउंसिल जो है उनका कहना यह है कि देखो ये जो महिला है ना, ये काफ़ी प्रॉब्लम फेस कर सकती हैं, क्योंकि यहाँ पर ये इस वाले चाइल्ड को नहीं चाहती, ठीक है, एबॉर्शन करवाना चाहती है। तो कहीं ना कहीं physically, emotionally, mentally, financially, medically ये अनेबल टू कैरी हैं, यानी कि यहाँ पर इनके अंदर ये क्षमता नहीं है, ये सारी कार्डर हैं, फिजिकली भी, इमोशनली, मेंटली, फाइनेंशियली भी। ये यहाँ पर इस बच्चे को आगे बढ़ा नहीं कर सकती, इस बच्चे को पाल नहीं सकती, इस बच्चे को यहाँ पर आगे पैदा नहीं कर सकते। और अगर यहाँ पर बच्चा पैदा हुआ तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये डिप्रेशन में भी जा सकती हैं, ऐसा यहाँ पर पिटिशनर का कहना है। इसके जवाब में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कुछ भी हो जाए लेकिन हम यहाँ पर वो जो बच्चा है, अनबॉर्न चाइल्ड है, उसके राइट्स का हनन नहीं कर सकते, उसके भी कुछ राइट्स हैं, उसके प्रोटेक्शन के ऊपर ध्यान दिया जाएगा। और साथ ही साथ में सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला है कि जो आप अगर कानून के हिसाब से भी देखोगे तो हमारे पास में एक कानून है medical termination of pregnancy act, MTP जिसको हम बोलते हैं। तो ये जो एमटीपी एक्ट है इसका सेक्शन नंबर पाँच ओपन करो। सेक्शन पाँच में क्या लिखा गया है कि अगर कोई प्रेगनेंसी के अंदर में जब तक प्रॉब्लम ना आ जाए, प्रॉब्लम ये ना आ जाए कि भाई ऐसी कंडीशन हो जाए कि यहाँ पे बच्चे को बचाया जा सकता है या फिर माँ को, ऐसी कंडीशन आ जाए कि यहाँ पर अगर बिल्कुल इमरजेंसी क्रिएट हो जाए कि कहीं ना कहीं पर एबॉर्शन करना ही पड़ेगा, नहीं तो फिर माँ की जान चली जाएगी, अगर ऐसी कंडीशन आ जाती है तब जाके इसको अलाउ किया जाता है। लेकिन अभी इस वाली पर्टिकुलर कंडीशन में जो अभी न्यूज़ में चल रही है ये नॉर्मल कंडीशन है महिला के साथ में। और ये बात यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बोली है। सुप्रीम कोर्ट ने सीधा सीधा यहाँ पे बोल दिया है कि भाई जो पिटिशनर है वो यहाँ पर एबॉर्शन नहीं करवा सकती, क्योंकि रिपोर्ट साफ साफ ये बोलती है कि यहाँ पे उनकी लाइफ को कोई खतरा नहीं है, सब कुछ नॉर्मल स्टेज में चल रहा है। और बात केवल यहाँ पे नहीं रुकती है, क्योंकि medical termination of pregnancy act के अंदर में एक लिमिट सेट की गई है। वो लिमिट आपको पता होनी चाहिए, चौबीस सप्ताह की लिमिट है कि 24 वीक्स तक, केवल 24 वीक्स और 24 वीक्स के अंदर अंदर एबॉर्शन किया जा सकता है, बस वो लिमिट भी क्रॉस हो चुकी है अब अब यहाँ पर कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। तो at the last she can not medically terminate the child now. तो दोस्तों ये जो मुद्दा है अभी पिछले कुछ दिनों से लगातार न्यूज़ में हमको देखने को मिलता है। आज मैंने यहाँ पर इसके बारे में कुछ बेसिक चीज़ें आपको बता दी हैं, लेकिन आपको ही पता है कि एग्जामिनेशन में ये जो आर्टिकल आपको हेल्प नहीं करेगा, ये मुद्दा यहाँ पर बस चल रहा है, हेल्प नहीं कर सकता। लेकिन एग्जाम में हेल्प क्या करेगा, इसका बैकग्राउंड डेटा। ये जो एबॉर्शन को लेकर भारत के अंदर कानून है वो एग्जैक्टली क्या कानून है ये भी आपने पता होना चाहिए। स्पेशली ये जो एमटीपी एक्ट की बात की है सुप्रीम कोर्ट ने, ये एमटीपी एक्ट क्या है इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, रेलिवेंट है। इसकी फुल फॉर्म है medical termination of pregnancy rules. GS paper number two health के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Issues related to women, gender, ये सारे इंपॉर्टेंट इशूज़ आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों हाल ही में भी ये एमटीपी एक्ट न्यूज़ में था, क्यों? क्योंकि इसके अंदर संशोधन किया गया, सरकार ने कुछ नए रूल्स यहाँ पर मेंशन करे थे एमटीपी एक्ट के तहत। तो 2021 का जो ये एक्ट है वो यहाँ पर पास किया गया ताकि पुराने वाले कानून के अंदर बदलाव किए जा सकें। मैं आपको बता दूं ये जो एमटीपी एक्ट है बहुत पुराना है, 1971 का ये लॉ है, 1971 का कानून। 2021 में जाके इसके अंदर कुछ बदलाव कर दिए गए, चेंजेस कर दिए गए। वो बदलाव क्या थे वो भी मैं आपको समझाऊंगा यहाँ पर, ठीक है। अभी फ़िलहाल यहाँ पर आपने ये समझना है कि जो एमटीपी एक्ट है, ये मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी के तहत जो महिला की एबॉर्शन करवाने की जो एक लिमिट है वो पहले 20 वीक्स हुआ करती थी, 20 सप्ताह। अभी भी यहाँ पर 20 सप्ताह यानी 20 वीक्स ही लिमिटेड, 20 वीक्स के अंदर अंदर एबॉर्शन करवाया जा सकता है, 20 वीक्स के बाहर एबॉर्शन नहीं करवाया जा सकता। लेकिन 2021 के अंदर जो चेंजेस करे गए थे वहाँ पर इस 20 सप्ताह को बढ़ाकर 24 सप्ताह कर दिया गया था कि अब ये जो प्रेगनेंसी है इसको यहाँ पर 24 वीक्स तक भी टर्मिनेट किया जा सकता है। 24 वीक्स एट द लास्ट यहाँ पर लिमिट है ये। और दोस्तों यहाँ पर ये जो 24 वीक्स है सभी महिलाओं के लिए नहीं है, कुछ ही महिलाओं के लिए जो स्पेसिफिक कैटेगरी से गुजर रही हैं केवल उनके लिए यहाँ पर ये 24 सप्ताह किया गया। कौन कौन सी कैटेगरी से गुजरने वाली महिला है? कुछ यहाँ पर मान लो जिनके साथ में कोई सेक्सुअल असॉल्ट हुआ हो, रेप हुआ हो, ठीक है, और वो सर्वाइवर हैं, ठीक है, रेप से बच चुकी हैं वो, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे उनके लिए ये 24 वीक्स तक का ये जो प्रोविज़न है वो देखने को मिलेगा कि वो 24 सप्ताह तक यहाँ पे अबॉर्शन करवा सकती हैं। या कोई माइनर है, 18 साल से कम उम्र की यहाँ पर बच्ची है कोई, ठीक है, या फिर किसी का जो मैरिटल स्टेटस है वो चेंज हो चुका है, यानी कि उनकी प्रेगनेंसी स्टेज चल रही थी, प्रेगनेंसी से गुजर रही थी वो, उनके साथ में यहाँ पे कोई हादसा हो जाता है, डिवोर्स हो जाता है, ठीक है, या फिर हस्बैंड की डेथ हो जाती है, तो उस पर्टिकुलर केस में यहाँ पर उनके लिए लिमिट इंक्रीज़ हो जाती है। या कुछ महिलाएं जो कि फिजिकल डिसेबिलिटी से गुजर रही हैं, या कुछ महिलाएं जो मेंटली इल हैं, ठीक है, दिमागी संतुलन यहाँ पर ठीक नहीं है, तो इस केसेस में भी यहाँ पर जो ये एबॉर्शन है इसको यहाँ पर इंक्रीज़ किया जा सकता है, ट्वेंटी वीक्स से ट्वेंटी फोर वीक्स करा जा सकता है। इसके साथ कुछ और प्रोविजन भी है, फॉर एग्जांपल फ्यूटल मेलफॉर्मेशन। एक कारण ये भी है कि मान लो यहाँ पर जो बच्चा अभी मदर के वॉम्ब के अंदर में बनना शुरू हुआ है, उसमें बहुत सारी कह सकते हो प्रॉब्लम शुरू हो चुकी हैं। वो यहाँ पर कह सकते हो अगर बच्चा जन्मा तो सही से जी नहीं पाएगा, वो कई सारी फिजिकल डिसेबिलिटी से सफ़र करेगा, मेंटल एबनॉर्मेलिटी से सफ़र करेगा, ऐसा कुछ अगर प्रतीत होता है तो उस केस में भी यहाँ पर महिला के लिए जो ये एबॉर्शन करवाने की लिमिट है इसको यहाँ पर बढ़ा दिया जाता है, बीस सप्ताह से ट्वेंटी फोर वीक्स कर दिया जाता है, चौबीस सप्ताह कर दिया जाता है। या कुछ ऐसी महिलाएं जो कि यहाँ पर किसी डिजास्टर से गुजर रही हैं, इमरजेंसी सिचुएशन से गुजर रही हैं, तो उनके लिए भी यहाँ पर ये केस इंक्रीज़ हो जाता है, ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है। तो वैसे तो 20 वीक्स एक नॉर्मल लिमिट है, लेकिन इसको इंक्रीज़ कर दिया गया, 24 सप्ताह कर दिया गया इस एक्ट के तहत 2021 में। लेकिन यहाँ पे दो, इस 24 सप्ताह करने के पीछे के जो रीजंस है वो मैंने आपको बता दिए, भाई ये किसी कुछ ही कैटेगरीज की महिलाओं के लिए यहाँ पर ये 24 सप्ताह की लिमिट कर दी गई है। और दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम पता है क्या है कि यहाँ पर अगर एबॉर्शन करवाना है इस एम टी पी एक्ट के तहत तो इसके लिए बहुत सारे अप्रूवल्स लेने की ज़रूरत होती है। इसके लिए एक स्टेट लेवल मेडिकल बोर्ड बनाया जाता है। एक स्टेट लेवल मेडिकल बोर्ड यहाँ पर सेटअप होगा जो कि डिसाइड करेगा कि भाई यहाँ पर जो महिला है वो 24 सप्ताह के बाद या 24 सप्ताह तक ये मेडिकल टर्मिनेशन करवा सकती हैं या नहीं करवा सकती हैं। वो मेडिकल बोर्ड यहाँ पर डिसाइड करेगा। वो मेडिकल बोर्ड के ऊपर है कि वो इसको एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट करे, समझ गए। और मेडिकल बोर्ड के पास में तीन दिन का समय होता है। जैसे इनके पास में रिक्वेस्ट जाएगी कि भैया अप्रूवल चाहिए हमें, तो वो तीन दिन में डिसाइड करेगा कि भैया इसे रिजेक्ट करना है या फिर यहाँ पर ठीक है आप करवा सकते हो, ये उनके ऊपर है। फिर अप्रूवल अप्रूवल मिलने के बाद में जो ये अबॉर्शन का प्रोसीजर है वो पाँच दिन के अंदर अंदर शुरू हो जाता है। देन उसके बाद में यहाँ पर आप कह सकते हो एबॉर्शन करवा दिया जाता है। लेकिन दोस्तों पता है इस मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी एक्ट के अंदर में कुछ दिक्कतें भी हैं, कुछ समस्या भी हैं। पहली समस्या क्या है? पहली समस्या यहाँ पर यह है कि ठीक है, यहाँ पर कुछ महिलाएं यानी कुछ कैटेगरीज की जो महिलाएं, जो कैटेगरीज मैंने अभी आपको ऊपर बताई, उनके लिए एबॉर्शन का टाइम पीरियड इंक्रीज़ कर दिया गया, 20 सप्ताह से 24 कर दिया गया। लेकिन अभी भी यहाँ पर ये जो एमटीपी एक्ट है ना, ये अभी भी सही नहीं है। सही क्यों नहीं है? कई सारी महिलाएं ऐसी हैं जो अगर अपने खुद से भी चाहें, मतलब खुद से अगर चाहें, मतलब वो सब कुछ ठीक है उनके साथ में और वो खुद से चाहती हैं अपने प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करवाना, तो वो नहीं करवा सकती। उन महिलाओं के पास में ये बेसिक राइट नहीं है, यानी कि अपने डिसीजन के बेसिस पर वो टर्मिनेशन नहीं करवा सकती हैं। अगर ये जो प्रोसेस है इससे यहाँ पर गुजरा है कोई, तभी जाकर ये उनके ऊपर एप्लीकेबल होगा। ये समझ गए। तो 24 सप्ताह का जो ये टाइम पीरियड है, जो ये एक्स्ट्रा 4 वीक्स इंक्रीज़ कर दिया गया है, कुछ ही कैटेगरीज के महिलाओं के लिए इंक्रीज़ किया गया है। ये पहली समस्या इसमें देखने को मिलती है। दूसरी समस्या यहाँ पर यह है कि दोस्तों ये जो कानून है ना, इसके अंदर में जो एबॉर्शन करवाया जाता है वो एबॉर्शन केवल और केवल उन्हीं डॉक्टर्स के माध्यम से हो सकता है जो कि गायनोकोलॉजी और ऑब्स्टेट्रिक्स के अंदर में स्पेशलिस्ट हो। यही लोग यहाँ पर ये एबॉर्शन करवा सकते हैं या कर आ, मतलब ये इस पूरे के पूरे प्रोसेस को, एबॉर्शन के प्रोसेस को कंडक्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर इस फील्ड के अंदर में जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स हैं इनकी भारत में बहुत ज़्यादा कमी है। हमारे जो रूरल एरियाज़ हैं, हेल्थ सेंटर्स हैं, वहाँ पर 75% शॉर्टेज है इन प्रकार के डॉक्टर्स का। तो इस वजह से यहाँ पर सेफ एबॉर्शन करवा पाना भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल यहाँ पर हो जाता है। तो ये कुछ यहाँ पर समस्या है एमटीपी एक्ट को लेकर। तो आई होप आपको क्लैरिटी मिल चुकी है, क्योंकि एमटीपी एक्ट न्यूज़ में किसी कारण की वजह से, तो ये कारण में कारण आपको पता चल चुका है, ये खबर क्या है। उसके अलावा एमटीपी एक्ट क्या है, इनमें प्रोसेस क्या है, 20 से 24 लिमिट कौन सी महिलाओं के लिए है, इसमें समस्या क्या है। तो आपने ओवरऑल 360 डिग्री के अंदर में पूरा का पूरा आर्टिकल समझ लिया है कि अगर कोई भी सिनेरियो, कोई भी पर्टिकुलर सिचुएशन आपके सामने आ जाए, चाहे एथिक्स के पर्सपेक्टिव से आ जाए, आप आराम से उसको एग्जाम में सॉल्व कर सकते हो। चलो आते हैं उसके बाद में अगले आर्टिकल पर। दोस्तों नेक्स्ट आर्टिकल को हम लोग जीएस पेपर नंबर 3 इकॉनमी के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर सकते हैं। बासमती के चावल के बारे में चर्चा की जा रही है। तो दोस्तों इंडिया में आपको पता है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में चावल की खेती की जाती है, ठीक है, चावल को उगाया जाता है। अब बात यहाँ पर यह है कि जो ये बासमती वाला चावल है, ये जो इसके इस बासमती चावल के ग्रोवर्स हैं, यानी कि फार्मर्स जो बासमती चावल को यहाँ पर उगाते हैं, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा लॉस फेस कर रहे हैं, बहुत नुकसान उनको हो रहा है। और नुकसान क्यों हो रहा है? क्योंकि बासमती चावल दोस्तों हम दुनिया में एक्सपोर्ट करने का काम करते हैं, अच्छे खासा मात्रा में एक्सपोर्ट होता है। लेकिन अभी एक्सपोर्ट के ऊपर कह सकते हो कुछ प्रॉब्लम्स आ गई हैं। प्रॉब्लम्स क्या आ गई हैं? क्योंकि भारत सरकार ने यहाँ पर एक डिसीजन लिया और डिसीजन में जो हमारा मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस होता है, अभी तक आपने केवल मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी सुना होगा, आज आप ये सुनो मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस। ये मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस सरकार ने थोड़ा सा ज़्यादा रख रखा है।
इसकी चक्कर में जो हमारा एक्सपोर्ट है वो प्रॉपरली हो नहीं पा रहा है। ये मैटर क्या है मैं आपको समझाता हूँ, ये आप आर्टिकल में देख पा रहे होंगे। इंडिया जो है ना, यहाँ पे कह सकते हो चार मिलियन मैट्रिक टन से भी ज़्यादा बासमती राइस को एक्सपोर्ट करता है, इतने ज़्यादा बड़े मात्रा में, क्योंकि जो बासमती राइस है ये नॉर्मल राइस से थोड़ा अलग होता है, इसका टेक्सचर अलग होता है, ये थोड़ा खुला खुला बनता है, फैला हुआ बनता है, इसके अंदर बहुत अच्छी खुशबू आती है। इस चक्कर में ईरान और अमेरिका जैसी कंट्रीज़ यहाँ पर बासमती राइस को, स्पेशली भारत का बासमती राइस बहुत पसंद करते हैं और यहाँ पर वो लोग खरीदते भी हैं, हम एक्सपोर्ट करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये हुई कि सरकार ने यहाँ पर एक मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस सेट कर दिया। मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस नाम से क्या पता चल रहा है कि भाई जो भी हमारे एक्सपोर्टर्स होंगे, जो यहाँ पर दुनिया में चावल बेचेंगे ये वाला, उनको मिनिमम इतने प्राइस में तो बेचना है, मिनिमम, इससे कम दाम में नहीं बेच सकते, इससे ज़्यादा हो सकता है, इससे कम दाम में नहीं बेच सकते। तो ये मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस है। तो मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस कितना रखा गया? एक टन चावल का बारह सौ डॉलर, ये मिनिमम इतना रुपया में एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, इतने डॉलर्स में आपने एक्सपोर्ट करना होगा। ये अगस्त में रेट डिसाइड किया गया और इस डिसाइड को अभी कंटिन्यू रखा गया है। और इसके चक्कर में हमारे एक्सपोर्ट के ऊपर कह सकते हो एक रुकावट सी हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर कहीं ना कहीं जो एक्सपोर्ट है ये ज़्यादा मात्रा में, यानी ज़्यादा पैसों के अंदर में हो रहा है। इस चक्कर में जो एक्सपोर्ट है वो आज के समय पर थोड़ा सा कम हो गया है हमारे बासमती राइस का। तो इसके चक्कर में जो हमारे कई सारे जो फार्मर्स हैं वो आज के समय पर काफ़ी सारा लॉस फेस कर रहे हैं। और यहाँ पर जो ये डिसीजन है बारह सौ डॉलर मिनिमम एक्सपोर्ट प्राइस रखने का, ये कहीं ना कहीं हमारे फार्मर्स को और लॉस पहुँचाएगा। इसके लिए फार्मर्स की मांग है कि हमारी केंद्र सरकार को कम से कम 850 से लेकर 900 डॉलर के आसपास का अमाउंट रखना चाहिए था। 850 से लेकर 900 डॉलर टन के हिसाब से रखते तो एक्सपोर्ट ज़्यादा होता हमारे देश से, हमारे फार्मर्स की ज़्यादा इनकम जनरेशन होती। यहाँ पर अभी उनको लॉस ही हो रहा है क्योंकि वो एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं, एक्सपोर्ट काफ़ी महंगा हो चुका है, समझ गए। तो ये बेसिकली यहाँ पर ये पूरा का पूरा जो आर्टिकल है वो चर्चा में है, लेकिन एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से क्या कुछ इंपॉर्टेंट है ये आप समझ चुके होंगे। क्या इंपॉर्टेंट है? राइस का status, specially basmati rice. Basmati rice की स्थिति भारत के अंदर में क्या है, कहाँ कहाँ पे ग्रो की जाती है, ये कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं। क्वेश्चन यहीं से बनता है। एग्जाम्पल दिखाऊंगा, UPSC ने सवाल भी यहाँ पर इतिहास में यहीं से पूछा हुआ है। बस खाली आप स्क्रीन पर नीचे देखते हुए चलो, आपको मज़ा आएगा सब कुछ अच्छे से समझने में। तो बासमती राइस, बासमती राइस का जो ओरिजिन है दोस्तों वो भारत से ही होता है और पाकिस्तान के भी कुछ हिस्सों में यहाँ पर इसका ओरिजिन होता है। ये चावल की एक सबसे प्रीमियम क्वालिटी है, बहुत अच्छी वैरायटी हमको देखने को मिलती है। हिमालयन फुटहिल्स में इसको ग्रो किया जाता है और दुनिया भर में पता है बासमती राइस को कैसे पहचाना जाता है? लंबे वाले चावल। इन बासमती राइस का जो साइज़ होता है ये थोड़ा सा लंबा होता है, जैसा आप यहाँ पर देख पाओगे बाकी सारे चावल के कंपैरिजन में। फ्लफी टेक्सचर होता है, बहुत अच्छी खुशबू आती है, बहुत अच्छा फ्लेवर यहाँ पे आता है। बासमती राइस का उत्पादन हमारे देश में सबसे ज़्यादा कहाँ कहाँ पे होता है? हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, उसके बाद Jammu and Kashmir and western Uttar Pradesh.
ये सारे स्टेट्स हैं जहाँ जहाँ पर ये बासमती राइस को ग्रो किया जाता है। समझ गए इस बात को। अब दोस्तों ये जो बासमती वाला चावल होता है इसको हम दुनिया भर में कंज्यूम करते हैं, यानी इंडिया में तो कंज्यूम किया जाता है, दुनिया भर में कई सारी कंट्रीज़ यहाँ पर इसको कंज्यूम करती हैं। दुनिया में जितना भी सप्लाई होता है बासमती राइस का, उसका दो तिहाई सप्लाई केवल भारत से होता है। भारत का एक बहुत बड़ा स्टेटस है बासमती राइस को लेकर। तो एक बहुत अच्छी क्वालिटी की राइस है, इस चक्कर में इस पर बहुत अच्छा अमाउंट भी मिलता है, क्योंकि थोड़ा महंगी थोड़ी कॉस्टली होती है बासमती राइस बाकी सारे राइस के कंपैरिजन में। तो इसमें यहाँ पर थोड़ा सा आप कह सकते हो कि हाई क्वालिटी का जो प्राइस है वो भी यहाँ पर मिल जाता है हमको। लेकिन यहाँ पर कई बार चिंताएं भी व्यक्त की जाती हैं कि कई बार होता क्या है कि घोटाला कर दिया जाता है। घोटाले में क्या है कि जो ये बासमती वाले चावल है ना, इसमें छोटे वाले चावल मिला दिए जाते हैं, मिलाकर बेच दिया जाता है, तो उसके चक्कर में जो क्वालिटी है वो ख़राब भी हो जाती है। लेकिन अगर प्योर बासमती राइस का आप अगर प्राइस देखोगे थोड़ा ज़्यादा होता है as compare to the other rice, ये आपने ध्यान में रखना है। अब मैं आपको कुछ बेसिक चीज़ें बताता हूँ। एक बात ध्यान रखना, बासमती राइस के अंदर में जो ये खुशबू आती है ना, जो ये फ्लेवर आता है, वो क्यों आता है, उसके पीछे का रीज़न है। इसमें एक केमिकल प्रेजेंट होता है, उस केमिकल का नाम ध्यान रखना टू एसिटिल वन पायरोलिन। तो ये बेसिकली केमिकल है जिसकी वजह से यहाँ पर कह सकते हो बासमती राइस के अंदर में एक बहुत शानदार सी खुशबू देखने को हमको मिल जाती है। तो ये तो बात हो गई बासमती राइस की। अब बात करते हैं नॉर्मल राइस की, चावल की। दोस्तों चावल जो है हमारे भारत के अंदर में एक स्टेबल फूड है, सबसे ज़्यादा लोग खाते हैं, मतलब कॉमनली एवरेज पर्सन सबसे ज़्यादा लोग खाते होंगे चावल। डेली की डाइट में लोगों के डे डाइट में रहता है। चावल एक खरीफ क्रॉप है, ध्यान रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये फसल कौन सी क्रॉप है, तो एक खरीफ क्रॉप है। इसको उगाने के लिए आपको टेम्परेचर चाहिए होता है 25 डिग्री सेल्सियस का, और जो बारिश चाहिए होती है साल भर में 100 सेंटीमीटर के आसपास रेनफॉल चाहिए होती है। अगर बारिश कम होगी तो चावल को उगाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा जब तक आप सिंचाई नहीं करोगे। अगर बारिश नहीं होती है तो आपको इरिगेशन या जो सिंचाई है वो भरपूर मात्रा में करनी पड़ेगी, क्योंकि चावल को उगाने के लिए बहुत पानी चाहिए होता है दोस्तों। और चावल का जो यहाँ पर फसल है, हमारे सदर्न स्टेट्स में स्पेशली वेस्ट बंगाल में आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर इस तरीके से ग्रो किया जाता है। वेस्ट बंगाल के जो फार्मर्स हैं वो तीन प्रकार के चावल की फसल को ग्रो करते हैं। एक का नाम है औस, अमन और बोरो। ये यहाँ पर आपको तीनों फसलों के नाम देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। इंडिया में लीडिंग प्रोड्यूसर कौन कौन से हैं, सबसे बड़े उत्पादक कौन कौन से हैं, तो उसमें है वेस्ट बंगाल, फिर उत्तर प्रदेश, फिर पंजाब। यहाँ पर सबसे ज़्यादा चावल की खेती होती है, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। फिर कुछ राज्य ऐसे हैं जहाँ पर भरपूर मात्रा में हमको उत्पादन देखने को मिलता है, ठीक है। ये तो लीडिंग प्रोड्यूसर है, सबसे बड़े आ, सबसे आगे निकले हुए प्रोड्यूसर हैं, जो सबसे आगे चल रहे हैं, यहाँ पर प्रोडक्शन अच्छे लेवल पर हो रहा है, ये लीडिंग है, ठीक है। ये तीनों स्टेट्स कहीं ना कहीं आप कह सकते हो एक लीडर की कैटेगरी में आते हैं। लेकिन उसके अलावा इन तीनों राज्यों के अलावा भी हमारे देश में कई सारे राज्य हैं जहाँ पर राइस का कल्टीवेशन किया जाता है। उसमें पंजाब है, तमिलनाडु है, हरियाणा है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना है, वेस्ट बंगाल है और साथ ही साथ में केरला है, ठीक है। और अगर हम पूरे दुनिया भर में देखें ओवरऑल डेटा तो चाइना के बाद में सबसे टॉप पर तो चाइना है, चाइना के बाद में इंडिया सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, भारत दूसरे नंबर पर आता है जो चावल का सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है। और यही क्वेश्चन UPSC ने 2019 में पूछ लिया था। क्वेश्चन क्या था? Among the following which one is the largest exporter of rice in the world in the last five years, यानी 2019 से पहले पाँच सालों में कौन सा देश था जो कि सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता था चावल को पूरे दुनिया में? तो उसमें सही उत्तर आपको इंडिया देखने को मिलेगा, ऑप्शन नंबर बी इंडिया। ठीक है, तो ये आप देख पाओगे। तो इस तरीके से क्वेश्चंस आपसे पूछ लिए जाते हैं एक्सपोर्टर और प्रोड्यूसर को लेकर। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल हमारे एग्जाम के लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। अब इतनी बार बहुत लगा रहा हूँ तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको मार्क कर लेना। काफ़ी सारी चीज़ें हैं, क्योंकि यहाँ पे हम शुरू करेंगे अब अपने एडिटोरियल को। अब एडिटोरियल अगर आप The Hindu का ओपन करोगे तो ज़्यादा कुछ खास नहीं मिलेंगे। जैसे एक एडिटोरियल ये मिल जाएगा, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। इंडियन हिमालयन रीजन में हमको अपना खुद का ई आई ए ज़रूरत है। एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट क्या होता है, ई आई ए कैसे हेल्प कर सकता है, वो यहाँ पर समझाया गया राइटर ने। ठीक है, तो उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एडिटोरियल या आर्टिकल ऑफ द डे वो ये है। हमने इंडियन एक्सप्रेस का भी एक एडिटोरियल लिया है दोस्तों। एडिटोरियल में आप बिल्कुल फ्री होते हो, आप कहीं से भी कोई से भी अखबार से पढ़ सकते हो, लेकिन रेलिवेंट टॉपिक्स होने चाहिए जो आपको हेल्प कर सकें। यहाँ पे जो राइटर आपको दिख रहे हैं जिनका नाम है अनिल काकोडकर, तो इन्होंने यहाँ पर मेंशन किया है कि India needs to go nuclear. Bharat को यहाँ पे न्यूक्लियर एनर्जी की आज के समय पर ज़रूरत है। जिस तरीके से हमारी जो इकॉनमी है तेज़ी से ग्रो कर रही है, हम यहाँ पे लीडिंग इकॉनमी बनते चले जा रहे हैं, पॉपुलेशन में सबसे आगे हैं, हमारे लिए जो एनर्जी एफिशिएंसी है वो यहाँ पर मैटर करती है। उस एनर्जी को एफिशिएंट बनाने के लिए जो न्यूक्लियर एनर्जी है वो हमें सबसे ज़्यादा हेल्प कर सकती है। कैसे, सब कुछ डिस्कस करेंगे, सारे पॉइंट्स को बस स्क्रीन पर नीचे देखते हुए चलो। तो चलो शुरुआत करते हैं हमारे राइटर जी का क्या है कहना। तो कॉन्टेक्स्ट क्या है, क्यों लिखा इन्होंने एडिटोरियल? इन्होंने इसलिए लिखा, इनका कहना यह है कि जो भारत की इकॉनमी है ये तेज़ी से ग्रो कर रही है, भारत की अर्थव्यवस्था, और एक एक्सपेक्टेड एक अनुमान ये लगाया जा रहा है कि जो इंडियन इंडिया की इकॉनमी है वो जल्दी जर्मनी और जापान को भी क्रॉस कर जाएगी। और अभी तो हम पाँचवें नंबर पर हैं, सीधा फिर तीसरे नंबर पर जल्द से जल्द आने वाले हैं। थर्ड लार्जेस्ट इकॉनमी दुनिया में बनने वाले हैं और हो सकता है ये काम 2030 से पहले हो जाए। तो जो इकॉनमिक ग्रोथ है, ये इकॉनमिक ग्रोथ तब भी होती है जैसे आप कह सकते हो तेज़ी से कंट्री के अंदर विकास हुआ, लेकिन उसके बाद दोस्तों ये जो जैसे जैसे इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, लोगों के स्टैंडर्ड्स इंप्रूव होंगे, तो उसके बाद जो एनर्जी की जो डिमांड है, एनर्जी की जो मांग है, वो भी यहाँ पर भरपूर मात्रा में बढ़ने वाली है। और इसी के बेसिस पे यहाँ पे जो हमारे राइटर हैं वो ये फोकस करते हैं कि हमें आज के समय पर इसके ऊपर सोचना कर, सोचना पड़ने पड़ेगा, क्योंकि ज़्यादातर जो आज हम एनर्जी यूज़ कर रहे हैं वो फॉसिल एनर्जी है। कोयले को जलाकर बिजली का उत्पादन हो रहा है, है ना, यही एनर्जी है, या कुछ और गैसेस को यहाँ पर जलाकर हम लोग एनर्जी को जनरेट कर रहे हैं, जिससे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है। पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, रिसोर्सेज बहुत लग रहे हैं, लेकिन एनर्जी थोड़ी सी मिल रही है। लेकिन न्यूक्लियर एनर्जी एक ऐसी एनर्जी है जिसमें आपके रिसोर्सेज कम लगेंगे, लेकिन एनर्जी आपको कई गुना ज़्यादा मिलेगी। तो इस तरीके के ऊपर हमें फोकस करना है जिस तरीके से भारत ग्रो कर रहा है, क्योंकि आने वाले समय पर हमारी एनर्जी की डिमांड इंक्रीज होने वाली है।
तो राइटर ने यहाँ पर यह मेंशन किया है कि आने वाले समय पर हमें यहाँ पर इंडिया को अगर एक डेवलप्ड कंट्री बनाना है तो हमें क्लीन एनर्जी की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। और क्लीन एनर्जी कितनी चाहिए होगी? हमें हर साल लगभग 25,000 से लेकर 30,000 टेट्रावाट आवर्स के आसपास एनर्जी चाहिए होगी। इतनी एनर्जी, ये एनर्जी कितनी हो गई भाई? जितना आज हम यूज़ करते हैं, जितना आज हमारा इन इलेक्ट्रिसिटी और एनर्जी का कंजम्पशन है, इससे 4 गुना ज़्यादा हो गया। इतना एनर्जी हमको चाहिए होगा। तो ये बहुत आसान नहीं है करना, इंडिया को यहाँ पे करना पड़ेगा। और अगर ये करना है तो हमारे पास में एक सबसे बढ़िया ऑप्शन है, वो है nuclear energy. Now at the last question आता है कि सर ये न्यूक्लियर एनर्जी होती क्या है, आओ ये समझते हैं। तो न्यूक्लियर एनर्जी एक प्रकार की ऐसी एनर्जी है जो कि न्यूक्लियस से रिलीज़ होती है, एटम से रिलीज़ होती है। कहोगे ये क्या है, मैं आपको बताता हूँ। देखो दोस्तों, जो न्यूक्लियर एनर्जी होती है ना, इसकी जो पावर होती है ये बहुत ज़्यादा होती है नॉर्मल एनर्जी से। जो आप कोयले से जनरेट कर रहे हो या तेल पेट्रोल वगैरह जलाकर एनर्जी जनरेट कर रहे हो, ये तो कुछ भी नहीं है न्यूक्लियर एनर्जी के सामने। न्यूक्लियर एनर्जी की इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, बट यहाँ पर इसका प्रोड्यूस कर पाना थोड़ा सा यहाँ पर इसमें हमें कॉम्प्लेक्सिटी फेस करनी पड़ती है। न्यूक्लियर एनर्जी को बनाने के दो तरीके होते हैं, आपने ये पढ़ा होगा। एक होता है न्यूक्लियर फिशन और एक होता है nuclear fusion, F U S I O N. Fission और फ्यूजन, ये दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है समझते हैं। दोस्तों न्यूक्लियर फिशन में क्या होता है? न्यूक्लियर फिशन में एक ये बेसिकली एक ऐसा प्रोसेस है जहां पर हम क्या लेंगे, एक न्यूक्लियस लेंगे। क्या लेंगे? एक न्यूक्लियस लेंगे, मतलब एक एटम का न्यूक्लियस ले लिया। उस एटम के न्यूक्लियस को हम तोड़ेंगे, छोटे छोटे न्यूक्लियाई में तोड़ेंगे, यानी इसको हम बाकी में हिस्से में तोड़ते चले जाएंगे और तोड़ेंगे। इससे क्या होगा, बहुत सारी जो एनर्जी है वो रिलीज होगी। तो न्यूक्लियर फिशन में फॉर एग्जाम्पल आप कह सकते हो कि हमने न्यूट्रॉन लिया और न्यूट्रॉन का हम लोगों ने स्प्लिट कर दिया, तोड़ दिया, ठीक है। और इस बड़े से एटम को हम लोगों ने दो या दो से ज़्यादा पार्टिकल्स में तोड़ दिया। इसमें से हमें न्यूट्रॉन मिल जाएगा, एनर्जी मिल जाएगी, काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो ये जो प्रोसेस होता है ये न्यूक्लियर फिशन वाला प्रोसेस होता है, इसको हम कंडक्ट कर सकते हैं। और ये ऑलरेडी यूज़ किया जाता है। हमारे जो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स जो ऊपर आप देख पा रहे हो ना, जो पावर प्लांट्स हैं, ये इस मेथड को यूज़ करते हैं। इन न्यूक्लियर पावर प्लांट में ये मेथड कैसे यूज़ होता है? सबसे पहले इसमें यूरेनियम का यूज़ किया जाता है, यूरेनियम 235 का, प्लूटोनियम 239 का यूज़ किया जाता है। यूरेनियम और प्लूटोनियम इनका यूज़ करके हम भरपूर मात्रा में जो एनर्जी है, इलेक्ट्रिसिटी है, इसको यहाँ पे जनरेट करते हैं। तो यूरेनियम प्लूटोनियम को यहाँ पर इस प्रकार से आगे फर्दर तोड़ा जाता है इस पूरे के पूरे प्रोसेस में, न्यूक्लियर फिशन के अंदर में, F I S S I O N. फिर दोस्तों यहाँ पर दूसरा होता है न्यूक्लियर फ्यूजन। ये वाला प्रोसेस कैसा है? दूसरे वाले प्रोसेस में हम क्या करते हैं, पहले वाले प्रोसेस में हम क्या कर रहे थे, एटम को तोड़ रहे थे न्यूक्लियई में। अभी क्या करेंगे, हम इसमें एटम को जोड़ेंगे। यहाँ पे क्या करेंगे, हम दो या दो से ज़्यादा एटम्स को जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद में क्या करेंगे, उसको और ज़्यादा हैवी बनाएंगे, और ज़्यादा मजबूत बनाएंगे। और ये जो न्यूक्लियर फ्यूजन है ना दोस्तों, ये हमारे सन के अंदर में एनर्जी जनरेट होती है। जो हमारा सूर्य है ना, सूर्य में कौन सा प्रोसेस चल रहा है, इतनी गर्मी जनरेट हो रही है न्यूक्लियर फ्यूजन की वजह से।
ठीक है, ये आपने ध्यान में रखना है। तो ये दोनों प्रोसेस अलग अलग हैं। आपसे पूछा जाए कि फिशन और फ्यूशन में क्या डिफरेंस है, तो फिशन वो प्रोसेस है जहाँ पर एटम को तोड़ दिया जाता है, बांट दिया जाता है, और फ्यूजन के अंदर में एटम को कंबाइन किया जाता है, दो या दो से ज़्यादा एटम को मिला देंगे जिससे और ज़्यादा हैवी, स्पेशली यहाँ पर दो लाइट एटम्स को मिला दिया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे आपको जब भी मैं फ्यूजन पढ़ाता हूँ तो एग्जाम्पल देता हूँ, एक होता है ड्यूटेरियम, क्या होता है ड्यूटेरियम, और एक होता है ट्रिटियम। तो ड्यूटेरियम और ट्रिटियम दोनों को हम लोगों ने मिला दिया, कंबाइन कर दिया, तो दोनों को मिला के यहाँ पर इस तरीके से हमको एटम मिल जाएगा, ठीक है। और ये दोनों जब आपस में मिल जाएंगे ना, एक दूसरे के साथ मिल गए, मिलने के बाद में ज़्यादा एनर्जी को जनरेट करेंगे। अगर ड्यूटेरियम ट्रिटियम मिल जाते हैं तो इसमें से हमको हीलियम मिलता है, एनर्जी मिलती है भरपूर मात्रा में, न्यूट्रॉन मिलता है हमको, समझ गए। तो ये बेसिकली यहाँ पर हमारा न्यूक्लियर फ्यूजन होता है। तो यही वाला प्रोसेस के माध्यम से हमारे सन में एनर्जी जो जनरेट हो रही है ना, सन की जो ऊर्जा है वो इसी प्रोसेस से हो रही है, सितारों में जो ऊर्जा है वो इसी प्रोसेस से हो रही है। लेकिन यहाँ पर इसको पृथ्वी पर कर पाना एक कंट्रोल वे में बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि इसमें एनर्जी लिमिटलेस होती है, कोई लिमिट ही नहीं है एनर्जी की। लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग है इसको यहाँ पे कर पाना। इसी वजह से हम लोग न्यूक्लियर फ्यूजन की वजह अपने पृथ्वी पर जो न्यूक्लियर प्लांट्स के अंदर में एनर्जी को जनरेट करने का प्रोसेस अपनाते हैं वो न्यूक्लियर फिशन होता है। और फिशन में भी इस प्रकार से हाई इंटेंसिटी की जो एनर्जी है वो हम जनरेट करते हैं, लेकिन प्रोसेस हमारा थोड़ा सा अलग है। ये बात आपको समझ में आ गई, ये दो प्रकार होते हैं। अब दोस्तों न्यूक्लियर एनर्जी की स्थिति भारत में क्या है, ज़रा इसको भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। न्यूक्लियर एनर्जी पांचवा सबसे बड़ा सोर्स है हमारे इंडिया के अंदर बिजली का। जो हमारे इंडिया में बिजली जनरेट हो रही है ना, कोयले से हो रही है, सोलर एनर्जी से हो रही है, बहुत सारी अलग अलग सोर्सेस हैं। जो पांचवा सोर्स है वो है न्यूक्लियर एनर्जी। हमारे देश का जो टोटल बिजली का जनरेशन है उसमें टू परसेंट, दो परसेंट का कॉन्ट्रीब्यूशन है इस न्यूक्लियर एनर्जी का। और इंडिया के पास में आज के समय पर टोटल बाईस न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं इस प्रकार के, सात पावर प्लांट, मतलब ये पूरे पावर प्लांट होते हैं, इसमें कई सारे रिएक्टर्स होते हैं, ठीक है। तो बाईस न्यूक्लियर रिएक्टर है हमारे सात पावर प्लांट्स के अंदर पूरे देश भर में। और ये जो रिएक्टर्स और न्यूक्लियर पावर प्लांट से कितनी एनर्जी जनरेट करते हैं, छः हज़ार सात सौ अस्सी मेगावाट तक की यहाँ जो न्यूक्लियर पावर है वो जनरेट कर लेते हैं। इन रिएक्टर में हमारे पास में कुछ अट्ठारह प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर हैं, चार लाइट वाटर रिएक्टर हैं, तो ये अलग अलग प्रकार हैं, उसको पढ़ने की इतनी ज़रूरत नहीं है। जून दो हज़ार इक्कीस में हमारे पास में एक और रिएक्टर देखने को मिला, ककरापर एटॉमिक पावर प्रोजेक्ट। ये इंडिया का पहला सात सौ मेगावाट यूनिट का ये प्रोजेक्ट आपको देखने को मिलेगा, सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो कि हम खुद से यहाँ पर डेवलप कर रहे हैं। ये भी एक प्रकार का रिएक्टर है, इसको ग्रिड से कनेक्ट किया गया। तो भारत सरकार ने यहाँ पे ऑलरेडी जो जॉइंट वेंचर्स है वो भी यहाँ पे अलाउ कर दिए हैं, बड़ी बड़ी कंपनी साथ में आ रही हैं इंडिया के न्यूक्लियर प्रोग्राम को और बढ़ाने के लिए। जैसे अभी nuclear power corporation of India limited, जिसको एन पी सी I L बोलते हैं, प्लस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग साथ में मिलकर काम कर रहे हैं। और एन पी सी I L नाम की जो बॉडी है ना, यह अभी जॉइंट वेंचर कर रहा है national thermal power corporation limited के साथ में, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड के साथ में। कंपनीज मिलकर यहाँ पे न्यूक्लियर पावर को और ज़्यादा बढ़ाने के ऊपर फोकस कर रही हैं। अभी यहाँ पर एक न्यूक्लियर पावर प्लांट तैयार हो रहा है गोरखपुर के अंदर में, ठीक है, गोरखपुर टाउन हरियाणा में, हरियाणा के गोरखपुर की बात कर रहे हैं, वहाँ पर ये तैयार हो रहा है। ये भी जल्द से जल्द यहाँ पर ऑपरेशनलाइज हो जाएगा, जल्द से जल्द हम इसका यूज़ करेंगे। तो इंडिया यहाँ पे बहुत लंबे समय से न्यूक्लियर एनर्जी के ऊपर फोकस कर रहा है, लेकिन स्थिति के अंदर में अभी ज़्यादा सुधार नहीं है, इसको हमें और ज़्यादा एक्सपैंड करना होगा अपने फ्यूचर को देखते हुए।
ठीक है, इंडिया यहाँ पे आज के समय पर एक थोरियम बेस्ड न्यूक्लियर प्लांट के ऊपर भी काम कर रहा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे क्या होता है, ये जो न्यूक्लियर प्लांट है ना, इसमें यूरेनियम का यूज़ करते हैं, प्लूटोनियम का यूज़ करते हैं। थोरियम भी एक बेस्ट चीज़ है, थोरियम से भी एनर्जी जनरेट कर सकते हैं। तो भारत अभी एक ऐसे प्लांट के ऊपर फोकस कर रहा है जो कि केवल थोरियम पर चलेगा। उस प्लांट का नाम है भावनी, जो कि पहला होगा जहाँ पर, सॉरी, ऐसे प्लांट आपको दूसरे देखने को मिलेंगे। भावनी जो कि यहाँ पर पहला यूरेनियम 233 वाला प्लांट होगा, और थोरियम वाला जो प्लांट होगा वो होगा कामिनी, जो ऑलरेडी यहाँ पर एग्जिस्ट करता है कलपक्कम में। तो इस प्रकार के जो प्लांट्स है उसके ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं ऑलरेडी, ये बात आपने ध्यान में रखनी है। तो इंडिया अपनी एनर्जी को और ज़्यादा एक्सपैंड करने के ऊपर फोकस कर रहा है, लेकिन इसके ऊपर थोड़ा जो हमारा काम है इसको और ज़्यादा बढ़ाना पड़ेगा। सवाल यहाँ पर यह आता है कि हमें यानी इंडिया को न्यूक्लियर एनर्जी की ज़रूरत क्यों है, क्यों आवश्यकता है, इसके पीछे के रीज़न है, ठोस रीजंस आपको पता होने चाहिए। पहला रीज़न है लिमिटेड रिजर्व्स और फॉसिल फ्यूल्स। भारत के पास में बहुत कम मात्रा में फॉसिल फ्यूल्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, बहुत लिमिटेड भंडार है हमारे पास में। हम लोग कोयला थोड़ा बहुत जनरेट करते हैं, लेकिन अभी कोयले से बिजली बनती है, इसमें हम लोग को विदेशों से काफ़ी सारा कोयला परचेज़ करना पड़ता है, कच्चा तेल भी परचेज़ कर रहे हैं, गैस भी इंपोर्ट कर रहे हैं, सब कुछ तो इम्पोर्ट ही कर रहे हैं, उससे बिजली बना रहे हैं। तो देश की जो निर्भरता है दूसरे देशों के ऊपर वो बहुत ज़्यादा है, सही है। रिजर्व्स हमारे पास में भंडार बहुत कम है, तो इस चक्कर में हमें खुद के न्यूक्लियर एनर्जी के ऊपर फोकस करना पड़ेगा, जिससे यहाँ पर जो फॉसिल फ्यूल का मार्केट है इस पर हमारी डिपेंडेंसी कम हो जाएगी। भाई इंटरनेशनल मार्केट में कच्चे तेल के दाम बढ़ते रहे घटते रहे, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास में न्यूक्लियर एनर्जी होगी, ठीक है, समझ गए। दूसरा यहाँ पे हमें ज़रूरत इसलिए भी है क्योंकि दोस्तों आज के समय पर क्या हो रहा है, भारत के अंदर में कई सारी ऐसी ज़मीन है जो कि यहाँ पर बंजर पड़ी हुई है। अब उसको कैसे यूज़ कर रहे हैं, वहाँ पर विंड मिल लगा दे रहे हैं या सोलर पैनल्स लगा दे रहे हैं, सोलर एनर्जी या कह सकते हो कि विंड के माध्यम से एनर्जी को जनरेट करने का काम कर रहे हैं। लेकिन ये हमारे लिए इनफ नहीं होगा, ये एनर्जी अभी भी बहुत कम है, बहुत ही ज़्यादा कम है न्यूक्लियर एनर्जी के मामले में। और अगर हम ऐसे टारगेट पूरा करने चलते चले गए तो टारगेट अचीव ही नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए हमें न्यूक्लियर एनर्जी को अपनाना पड़ेगा ही पड़ेगा, आज नहीं तो कल, लेकिन पड़ेगा ज़रूर। दूसरा यहाँ पर इसलिए भी ज़रूरत है क्योंकि nuclear energy clean and carbon free है। हम इसको मानते हैं, न्यूक्लियर एनर्जी मानी जाती है बिल्कुल क्लीन और कार्बन फ्री, यानी इससे जो पोल्यूशन है, मतलब पोल्यूशन होता है लेकिन डायरेक्ट ग्रीन हाउस एमिशंस नहीं होते। हम लोग क्या करेंगे, क्लाइमेट चेंजेस से टैकल कर सकते हैं, लड़ सकते हैं। तीसरा जो यहाँ पर आप कह सकते हो इसकी ज़रूरत है वह है, ये सस्ते होते हैं ऑपरेट करने में। भाई आपके पास में एक न्यूक्लियर प्लांट ऐसा है जहाँ पे कोयले को जलाकर बिजली का उत्पादन हो रहा है, कोयले वाला न्यूक्लियर पावर प्लांट है, एक गैस वाला पावर प्लांट है। पता है न्यूक्लियर पावर प्लांट जो कोयले वाला है, कोयले वाले के कंपैरिजन में 30 से 50% सस्ते दाम में हम न्यूक्लियर पावर प्लांट को चला सकते हैं। न्यूक्लियर पावर प्लांट में बेसिकली हमारा मेन फोकस होता है स्टार्टिंग का जो इन्वेस्टमेंट होता है उसके ऊपर। उसके बाद यहाँ पे ऑपरेट करने में कम, बहुत कम खर्चा आता है जब इसको हम कोयले वाले और गैस वाले प्लांट से कंपेयर करते हैं तो।
फिर एक और यहाँ पर ज़रूरत है, वो है रिलायबल एंड कंटिन्यूस पावर। भाई सोलर एनर्जी पर अगर आप विश्वास करोगे या विंड एनर्जी पर आप विश्वास करोगे, ठीक है दोनों एनर्जी अच्छी हैं, लेकिन क्या ये कंटिन्यूस हैं? आपको लगातार एनर्जी दे सकती हैं? नहीं भाई, ये तो वेदर के ऊपर डिपेंड करता है ना, मौसम कैसा है, हवा चल रही है तो एनर्जी मिलेगी, सूर्य की किरणें अगर यहाँ पे सूर्य चमक रहा है तो एनर्जी मिलेगी, रात में नहीं मिलेगी। तो इस प्रकार से यहाँ पर कह सकते हो ये जो कंटिन्यूस यानी विश्वास कर सकें ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि वेदर चेंज होता रहेगा। लेकिन जबकि न्यूक्लियर एनर्जी क्या है, न्यूक्लियर एनर्जी का कोई वेदर से लेना देना है ही नहीं, ये एनर्जी स्टेबल है, रेजिलिएंट है, लगातार आपको यहाँ पर एनर्जी प्रोवाइड करवाती हुई चलेगी। समझ गए? तो ये भी यहाँ पर इसकी ज़रूरत है। फिर एक और ज़रूरत है अचीविंग नेट ज़ीरो। भाई 2070 तक भारत ने टारगेट बनाया कि हम पोल्यूशन 2070 के बाद तो बिल्कुल नहीं करेंगे, 2070 तक तो नेट ज़ीरो तक पहुंच जाएंगे, ठीक है। अब इंडिया को यहाँ पे अगर 2070 तक नेट ज़ीरो तक पहुँचना है तो न्यूक्लियर एनर्जी को अपनाना होगा, ये हमारी ज़रूरत है। ऐसा कुछ स्टडीज़ ऑलरेडी यहाँ पर बता चुके हैं जो कि कंडक्ट की गई हैं विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन के साथ में। फिर उसके बाद में एक और ज़रूरत है economic growth and job creation. दोस्तों क्योंकि देश जैसे से आगे बढ़ेगा, हमारी इकॉनमी जैसे से आगे बढ़ेगी, हमारी एनर्जी की डिमांड्स भी इंक्रीज़ होंगी और एनर्जी की डिमांड इंक्रीज़ होंगी, इसको हम सीधा सीधा क्या कर सकते हैं, अपने इकोनॉमिक डेवलपमेंट से लिंक कर सकते हैं। भारत के अंदर में एनर्जी का कंजम्पशन ज़्यादा होगा, यानी कि यहाँ पर हमारा जो विकास है, ह्यूमन डेवलपमेंट है, वो ज़्यादा हो रहा होगा। तो न्यूक्लियर एनर्जी सेक्टर की वजह से बहुत सारी जॉब्स, बहुत सारी नौकरियां, नए नए इनोवेशंस, इकोनॉमिक ग्रोथ, ये सब कुछ भी यहाँ पर हमको देखने को मिलेगा। ओवरऑल देश के इकॉनमी में ये हेल्प करेगा। फिर उसके बाद में एक और ज़रूरत है अवेलेबिलिटी ऑफ थोरियम। दोस्तों ऐसा नहीं है कि न्यूक्लियर एनर्जी केवल यूरेनियम से चलाई जा सकती है या प्लूटोनियम से चलाई जा सकती है, थोरियम से भी चलाई जा सकती है। अब यूरेनियम और प्लूटोनियम से चलाई जाती है तो इंडिया के पास में यूरेनियम और प्लूटोनियम भी भरपूर मात्रा में नहीं है, लेकिन हमारे पास में थोरियम है, हमारे पास में थोरियम अबेंडेंट है, भरपूर मात्रा में थोरियम के रिसोर्सेज हमारे पास में अवेलेबल हैं, तो हम इसका तो यूज़ कर सकते हैं ना न्यूक्लियर फ्यूल को बनाने के लिए। और थोरियम को थोड़ा सेफ ही माना जाता है, यूरेनियम बहुत खतरनाक होता है, आपको पता है यूरेनियम के वेपन्स भी बन जाते हैं, न्यूक्लियर वेपन्स यूरेनियम के बनते हैं, अगर वो विस्फोट कर दी जाए तो वहाँ पर आप समझ सकते हो बहुत बड़ी तबाही हो जाती है, ठीक है। जैसे यहाँ पर हिरोशिमा नागासाकी, वहाँ पे न्यूक्लियर वेपन ही तो गिराए गए थे, आज तक असर हमको देखने को मिलता है। उस तो यूरेनियम के कंपैरिजन में जो थोरियम है, थोरियम थोड़ा सेफ माना जाता है, ज़्यादा एफिशिएंट माना जाता है, और इंडिया के पास में यूरेनियम सॉरी थोरियम है भरपूर मात्रा में, तो कहीं ना कहीं इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, इस थोरियम का प्रॉपर यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, अपनी खुद की टेक्नोलॉजी डेवलप कर सकते हैं। तो ये काम करना ज़रूरी है, ये आपने ध्यान में रखना है। तो ये तो हमारी सारी ज़रूरतें दोस्तों आपको देखने को मिल जाती हैं। और बोला जा रहा है कि जो न्यूक्लियर एनर्जी है ना, ये कम लगकर ज़्यादा एनर्जी प्रोड्यूस कर सकती है। जैसे यहाँ पे आप एक फ़ोटो देख पा रहे होंगे ऊपर, इस फोटो को थोड़ा ध्यान से देखना, मैं इसको और जूम कर देता हूँ।
दोस्तों जब हम लोग बात करते हैं यूरेनियम की ना, तो ये छोटा सा जो टुकड़ा आपको दिख रहा है, यानी एक इंच से भी छोटा टुकड़ा है ये यूरेनियम का। यूरेनियम का एक इंच से छोटा टुकड़ा, पता है कितना बराबर है ये? सत्रह हज़ार क्यूबिक फीट नेचुरल गैस के बराबर एक छोटा सा इंच है यूरेनियम का। 120 गैलन, 120 जो ड्रम होते हैं ऑयल के, उसके बराबर केवल एक छोटा सा टुकड़ा। यानी इसको 120 गैलन ऑयल को जलाओगे, उससे जो एनर्जी जनरेट होगी उतनी एनर्जी केवल एक इंच से भी छोटा यूरेनियम का टुकड़ा यहाँ पर जनरेट कर सकता है। या फिर एक टन कोयला, एक टन कोयले को जलाकर जो एनर्जी जनरेट होती है वो केवल एक यूरेनियम का एक इंच छोटा यहाँ पर टुकड़ा जनरेट कर सकता है। तो आप इमेजिन करो कि ये जो न्यूक्लियर एनर्जी कितनी ज़्यादा पावरफुल एनर्जी है अगर इसका सही से उपयोग किया गया तो। इसी का गलत उपयोग भी होता है जो कि यहाँ पर दुनिया भर के लिए फिर वो घातक साबित होता है। तो ये तो यहाँ पे हो गए कि हमें क्यों ज़रूरत है। अब दोस्तों ज़रूरत है तो ठीक है, अपना लो, क्या दिक्कत है? ऐसा नहीं हो सकता, काम इतना आसान नहीं है। इस इंडियन न्यूक्लियर एनर्जी के अंदर में कुछ चुनौतियाँ भी हैं, कुछ परेशानियाँ भी हमको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। सबसे पहली चुनौती है वो है capital intensive. Nuclear power plant ऐसा नहीं है कि बहुत ही सस्ता लगता है, थोड़ा बहुत पैसा चाहिए होता है, स्टार्टिंग का इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा बड़े लेवल पर चाहिए होता है। दूसरा यहाँ पर दोस्तों आप देखोगे ना तो इंडिया के अंदर में लंबे समय से जो हमारी इंस्टॉल कैपेसिटी है न्यूक्लियर एनर्जी की वो बहुत कम रही है, क्योंकि हमें बहुत सेफ्टी परखनी होती है। न्यूक्लियर एनर्जी के मामले में बहुत सेफ्टी में ध्यान रखना होता है, भाई आसपास का सिनेरियो क्या है, है ना, क्योंकि यहाँ पे कोई भी हादसा हो गया तो बहुत बड़ा डैमेज होगा, इतिहास बन जाएगा वो। ये यहाँ पर खतरनाक सिचुएशन क्रिएट होती है। और 2008 में हम लोगों ने यहाँ पे सोचा था कि भाई 2050 तक 650 गीगावाट तक की जो कैपेसिटी है एनर्जी की वो यहाँ पर इंस्टॉल कर देंगे, स्पेशली न्यूक्लियर एनर्जी। लेकिन अभी तक कर कितना पाए, केवल 6.78 गीगावाट। तो यहाँ पे हम बहुत पीछे चल रहे हैं अपने टारगेट से, बहुत ज़्यादा पीछे, क्योंकि इसको लगा पाना इतना आसान प्रोसेस नहीं है, समझ गए। उसके अलावा यहाँ पे दोस्तों कई सारे नियम कानून भी हैं। For example India civil liability for nuclear damage act 2010, ये कानून है। क्योंकि देखो होता क्या है कि जो ये न्यूक्लियर पावर वाली जो पूरी ये टेक्नोलॉजी है, ये पूरी टेक्नोलॉजी हमारे पास भी नहीं है, हमें बाहर से फॉरेन सपोर्ट लेना पड़ता है। तो विदेशों से जो सपोर्ट लेते हैं ना, तो ये वाला जो कानून है, ये वाला कानून कि भाई यहाँ पर कोई भी अगर दुर्घटना होती है जहाँ पे हम न्यूक्लियर पावर प्लांट लगा रहे हैं, कोई भी एक्सीडेंट होता है तो उसकी जिम्मेदारी विदेशों के ऊपर चली जाएगी जिससे हमने ये परचेज़ किया है। तो उन्हें डर होता है भाई कहीं हमारे ऊपर इल्ज़ाम ना लग जाए किसी एक्सीडेंट का जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं था। तो इस चक्कर में यहाँ पर जो सब, जो ये टेक्नोलॉजी है वो हमको ज़्यादा मिल भी नहीं पा रही है। फिर उसके बाद में एक प्रॉब्लम आती है न्यूक्लियर सेफ्टी की। न्यूक्लियर सेफ्टी की प्रॉब्लम क्या है भाई, जब आप न्यूक्लियर एनर्जी को जनरेट करते हो ना तो इसमें से बहुत सारा कूड़ा निकलता है और वो कूड़ा न्यूक्लियर वेस्ट होता है। न्यूक्लियर वेस्ट बहुत डेंजर होता है, इंसान के चपेट में आ जाए तो उसको कैंसर हो जाए, ये प्रॉब्लम्स हैं। तो न्यूक्लियर एनर्जी का जो ये पूरा का पूरा कूड़ा है, जो वेस्टेज है, रेडियो एक्टिव मटीरियल है, इसको कहाँ पे डिस्पोज करना है, कैसे स्टोर करके रखना है, ये भी अपने आप में बहुत चैलेंजिंग है, ये भी अपने आप में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हमको देखने को मिल जाता है, ठीक है। प्लस एक और प्रॉब्लम है कि भाई इस टेक्नोलॉजी को बहुत एडवांस लेवल की टेक्नोलॉजी से एक्सपर्टीज़ चाहिए होती है, वो एक्सपर्टीज़ हमारे पास में आज के समय पर इतनी अवेलेबल नहीं है, ना ही इतने बड़े लेवल की टेक्नोलॉजी अवेलेबल है।
फिर उसके बाद में एक और चैलेंज है, वो है इंटरनेशनल कोऑपरेशन। भारत ने कई सारे अग्रीमेंट्स को साइन नहीं किया है, हम उसके मेंबरशिप नहीं है। For example nuclear supplier group, हम इसके ही मेंबर नहीं है, तो हमारा को न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को अपनाने में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमको फेस करनी पड़ेंगी। तो इसके लिए यहाँ पे राइटर ने बोला है कुछ स्ट्रेटजीज, कुछ रणनीतियाँ हम लेकर चल सकते हैं जिससे हम न्यूक्लियर एनर्जी को पा सकते हैं या न्यूक्लियर एनर्जी हम लोग गेन कर सकते हैं। सबसे पहला यहाँ पे जो हमें स्टेप उठाना पड़ेगा वो है भाई थोरियम। थोरियम भारत में बहुत मात्रा में पाया जाता है, तो हमें फटाफट यहाँ पर इसका यूज़ करना पड़ेगा, अपने रिसोर्सेज का यूटिलाइजेशन करना हमें शुरू करना पड़ेगा। फिर उसके बाद में भारत को यहाँ पे कहीं ना कहीं इंटरनेशनल कोऑपरेशन करने पड़ेंगे, अलग अलग देशों के साथ में एक इंटरनेशनल कोऑपरेशन हो सकता है ताकि हम क्लाइमेट चेंज से लड़ सकें दुनिया भर के स्केल पर, तो ये भी यहाँ पे करना ज़रूरी है। और हम थोड़ी हेल्प मांग सकते हैं कुछ ऐसे कंट्रीज से जहाँ पर थोरियम को लेकर ज़्यादा रिसर्च हो चुके हैं, जिससे कि हमारा ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। उनके साथ में रिलेशंस मेंटेन करके थोरियम की टेक्नोलॉजीज़ को ले सकते हैं, फिर उसके माध्यम से हम जो हमारे पास में थोरियम अवेलेबल है उससे यहाँ पर एनर्जी को जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था यहाँ पे पूरा का पूरा सिनेरियो। अब आप देख रहे होंगे आर्टिकल की गहराई कितनी है। ये आर्टिकल एक ऐसा आर्टिकल है जो कि आपके हर एक एस्पेक्ट को छू रहा है, ठीक है। प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू कोई भी डिमांड हो उस सारी डिमांड्स को ये पूरी करता हुआ नजर आ रहा है। समझ गए? चलो आते हैं अगले एडिटोरियल की तरफ। नेक्स्ट एडिटोरियल बात करता है the Indian Himalayan region needs its own EIA। दोस्तों वैसे मैं चाह तो रहा हूँ कि यार ये वाला एडिटोरियल मैं आपके साथ में कल डिस्कस करूँ, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आपको समझानी पड़ेंगी और उसमें हमारा काफ़ी सारा समय निकल जाना है। चलो कोई बात नहीं यार, थोड़ा डिले हो जाएगा वीडियो, समझ लेते हैं क्या है पूरा का पूरा सिनेरियो। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे राइटर हैं अर्चना वैद्या और साथ ही साथ में विक्रम हेगड़े, ये एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर में। इन्होंने मेंशन किया कि भैया हम ना क्या कर रहे हैं, एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट के ऊपर फोकस तो करते हैं, लेकिन सर यहाँ पे ना एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट के जो रूल्स एंड नियम्स हैं सब हम लोगों ने एक समान रखकर सभी पूरे देश में हमने लागू कर दिया। भाई हमें अलग अलग जगह की जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं उसके हिसाब से नियम कानून बनाने चाहिए थे। अब पहला दिमाग में सवाल आएगा ये एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट है क्या? नाम से पता चल रहा है आपको, एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट मतलब क्या होता है कि मान लो एक जगह है ये, ठीक है, मान लो अभी यहाँ पर उत्तराखंड के अंदर में एक जगह है, यहाँ पे हमको एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लगाना है। क्या लगाना है? बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लगाना है, एक डैम बनाना है हमको। तो उस डैम को बनाने से पहले बहुत सारे अप्रूवल्स चाहिए होते हैं। क्या चाहिए होते हैं? अप्रूवल चाहिए होते हैं, ठीक है। अब दोस्तों अप्रूवल में क्या देखने को मिलता है, हमें पहले यहाँ पर एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट का अप्रूवल लेना पड़ेगा। ये क्या होता है? ये ये होता है कि यहाँ पर पहले से ही एक प्रेडिक्शन लगा जाएगा, पता लगा जाएगा कि भाई उत्तराखंड में इस जगह पर जो डैम लग रहा है, इस डैम की वजह से इसके आसपास के एनवायरनमेंट पर असर कैसे पड़ेगा, भविष्य में कैसा असर पड़ेगा, आसपास के लोगों को कोई नुकसान तो नहीं होगा, इस एरिया में कोई डैमेज तो क्रिएट नहीं होगा, किसी नेशनल पार्क को नुकसान तो नहीं पहुंच रहा है, जानवरों को नुकसान तो नहीं पहुंच रहा है, पेड़ पौधों को नुकसान तो नहीं पहुंच रहा है, पॉल्यूशन तो जनरेट नहीं होगा। ये सारी चीज़ें यहाँ पर पहले से चेक की जाएंगी। अगर यहाँ पे ज़्यादा नुकसान पहुँच रहा होगा तो इसको अप्रूवल नहीं मिलेगा।
ये बात यहाँ पर एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट तय करता है, ये आपने ध्यान में रखना है। लेकिन जो एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट पहले वाला हुआ करता था, यानी 2006 वाला जो हुआ करता था, क्योंकि 2020 में तो बदलाव कर दिए गए, नए नियम आ गए। 2006 वाला जो हुआ करता था वो थोड़ा स्ट्रिक्ट हुआ करता था, ठीक है, थोड़ा नियम के आधार पर काम किया करता था। लेकिन 2020 वाला अगर आप देखोगे तो ज़्यादा स्ट्रिक्ट नहीं है, छूट मिल रही है भाई, इंडस्ट्रीज़ तब भी लगा रही हैं, तब भी लगती चली जा रही है इंडस्ट्रीज़। किस चीज़ के नाम पे? केवल डेवलपमेंट के नाम पे। डेवलपमेंट के नाम पे आप लोगों ने यहाँ पर एक इंडस्ट्री लगा दी और उसकी वजह से जो भुगतान है वो आसपास के लोगों का लोगों को फेस करना पड़ रहा है। तो वो चीज़ यहाँ पर राइटर ने फेस की है और वो चीज़ यहाँ पर राइटर मेंशन भी करते हैं। क्या है पूरा का पूरा सिनेरियो, अब यहाँ पर एक एक करके डिस्कस करेंगे, मैंने आपको ओवरव्यू बता दिया। इनका कहना यह है कि हाल ही में भाई अक्टूबर इसी महीने की बात करें, इस महीने के शुरुआती तौर पे तीस्ता डैम का नाम आपने सुना है, सिक्किम के अंदर तीस्ता डैम टूट गया और टूटने की वजह से लैंडस्लाइड्स, फ्लड्स बहुत कुछ देखने को मिला है हिमाचल प्रदेश के अंदर में, ठीक है, उसकी वजह से लोगों को नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ। अभी ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट हुआ। ये सब एनवायरनमेंट तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एनवायरमेंटल कंडीशंस हैं और वो जो एनवायरनमेंट ने इतना ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहा है अब लोगों को, उसके पीछे का रीज़न है हमारा डेवलपमेंट, ठीक है। हम लोगों ने जिस तरीके से डेवलपमेंट कर रखा है, स्पेशली उत्तर उत्तराखंड हो गया, सिक्किम हो गया, ये जो हिमालयन स्टेट्स है ना, यहाँ पर जब भी आप कोई विकास करो, जब भी कोई प्रोजेक्ट लगा रहे हो, उस प्रोजेक्ट को लगाने के लिए बहुत सारे अप्रूवल्स चाहिए होते हैं, बहुत चीज़ें ध्यान में रखनी पड़ती हैं। लेकिन आजकल ना हम कुछ भी ध्यान में नहीं रखना है, डेवलपमेंट के नाम पे सीधा प्रोजेक्ट लगा दिया हमने, चाहे कितना ही पहाड़ी इलाका हो, पहाड़ के रास्ते, पहाड़ और काट काट के यहाँ पे रास्ते बनाए जा रहे हैं, ठीक है, रास्ते चौड़े किए जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये जो है सीधा सीधा एनवायरनमेंट पर असर पड़ेगा। इससे क्या होगा, लैंडस्लाइड्स देखने को मिलेगा। अब लैंडस्लाइड ऊपर से पहाड़ ढहेगा नीचे, तो नीचे जो लोग रह रहे हैं उनकी तो जान जाएगी ना। तो वो चीज़ यहाँ पर राइटर फोकस करता है। राइटर का कहना यहाँ पर यह है कि जो भैया एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट है, ये एक ऐसा प्रोसेस है जो कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने डिफाइन किया। और इस प्रोसेस के तहत क्या देखा जाता है कि जो प्रोजेक्ट हम लगा रहे हैं, लगाने से पहले ये चेक किया जाता है उसका सोशल इम्पैक्ट क्या पड़ेगा और इकोनॉमिकल इम्पैक्ट क्या पड़ेगा और एनवायरनमेंट के ऊपर असर क्या पड़ेगा। ये चीज़ें पहले ही एनालाइज की जाती हैं। तो एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट हमारी हेल्प करता है डिसाइड करने में कि भैया सारा काम अच्छे से हो सके, जो भी प्रॉब्लम आने वाली होंगी भविष्य में उसको यहाँ पे पहले से हम टैकल करके चल सके। इन सब चीज़ों का अनुमान लगाकर सारा का सारा डेटा इकट्ठा किया जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर ये काम करने के लिए आपके पास में प्रोजेक्ट की अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। भाई एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट की टीम आ गई सपोज यहाँ पर, और वो देखने वाली है कि भाई यहाँ पे आप प्रोजेक्ट लगाने वाले हो तो हमें चलो डेटा दो सारा का सारा कि भाई क्या प्रोजेक्ट कैसे लगना है। अगर आप डेटा नहीं दोगे इस टीम को तो ये डेटा अनुमान नहीं लगा पाएगी। आपने डेटा फर्जी दे दिया लेकिन आपने प्रोजेक्ट लगाया खतरनाक जिससे एनवायरनमेंट के ऊपर नुकसान पड़ेगा, तो इसका भी तो इम्पैक्ट है ना। तो एक प्रॉपर डेटा इनको देना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, जब जहाँ जबकि कई बार एक केस में घोटाले भी हो जाते हैं, प्रॉपर डेटा इनको अवेलेबल नहीं करवाया जाता है।
समझ गए? अब आगे आते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे राइटर ने यह बोला कि भारत के अंदर में जो ये एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट का पूरा प्रोसेस है, ये प्लानिंग आई कहाँ से? इसकी शुरुआत तो 1967 सॉरी 1976 से लेकर 1977 के बीच में ही हो चुकी थी, जब हमारे प्लानिंग कमीशन ने department of science and technology से बोला कि भैया जो रिवर वैली प्रोजेक्ट्स हैं इनको ज़रा एनालाइज करो एनवायरमेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से। जो उस समय प्रोजेक्ट लग रहे थे वहाँ पर एनवायरमेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से उनको एनालाइज करने की जिम्मेदारी दी गई डिपार्टमेंट ऑफ साइंस को। तो उसी समय पर यह एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट आ गया। अब धीरे धीरे हमने हम लोगों ने इसको पूरे के पूरे नियम के अंदर में तब्दील कर दिया। और मैं आपको बता दूं 1994 से जो ये नोटिफिकेशन है इसमें कई सारे अमेंडमेंट्स हो चुके थे और फाइनली जो 2006 है, 2006 वाले साल में जो ये एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट है ये प्रॉपर तरीके से नियम कानून के तौर पर यहाँ पर लाया गया सामने। तो 2006 का जो ये नोटिफिकेशन था, इस नोटिफिकेशन के अंदर में काफ़ी सारी पावर्स हमारी स्टेट गवर्नमेंट को भी दी गई थी कि राज्य सरकारों के पास में भी पावर है कि वो क्या करेंगे, वो कहीं ना कहीं अपना जो एनवायरमेंटल क्लियरेंस है वो देने का काम करेंगे। राज्य सरकारों को भी पावर मिल गई। तो 2006 का जो नोटिफिकेशन था दोस्तों, इसमें कई सारे अमेंडमेंट्स हुए समय से समय पर और फाइनली यहाँ पर 2020 में नया कानून रख दिया गया एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट को लेकर। 2020 में नया लॉज यहाँ पर रख दिए गए। अब नए जो लॉज यहाँ पे 2020 में रखे गए ना, वो हमें ज़रूरी नहीं थे, ज़रूरत नहीं थे। उससे पहले 2006 के नियम कानून सही थे, लेकिन 2020 वाले जो नियम रख दिए गए वो कहीं ना कहीं इंडस्ट्रीज़ को ज़्यादा फेवर कर रहे हैं, ऐसा यहाँ पे लोगों का खुद का कहना है। इंफ्रास्ट्रक्चर को ज़्यादा फेवर कर रहे हैं, ऐसा लोगों का खुद का कहना है। क्योंकि 2020 के जो नियम कानून है ये बिल्कुल सेम कानून पूरे देश भर के लिए रख दिया आपने। सेम लॉज पूरे देश भर के लिए नहीं रखना चाहिए था, क्योंकि इंडियन हिमालयन रीजन अलग है। जो ये पहाड़ी इलाका है, हमारे हिमालयाज़ हैं, ये आपको पता है यहाँ पर कितनी वल्नरेबिलिटीज़ हैं, यहाँ पे कितने चेंजेस होते हैं, यहाँ पर एक छोटी सी चूक और लोगों की जान, ठीक है। तो कुछ इंडस्ट्रीज़ हम लोगों को यहाँ पर ये देखने को मिलती हैं, उनको छूट मिल रही है और उनको पता है कि हिमालयन रीजन्स में क्या नुकसान हो सकते हैं। कई सारे रिपोर्ट्स पता है पहले से आई हुई हैं। आज के समय पर जोशीमठ पूरी तरह से धंस रहा है ज़मीन के नीचे, और ये रिपोर्ट्स पहले के 2005-6 से पहले की रिपोर्ट्स जो कि ऑलरेडी बता चुकी थी कि आपको वहाँ पे जोशीमठ में प्रोजेक्ट नहीं लगाना चाहिए, तब भी एक one of the biggest dam लगाया गया जिसका एक सीधा नुकसान हो रहा है, लोगों के घरों पर फेस करने को मिल रहा है, लोगों के घर गिर रहे हैं, लोगों के घर चटक चुके हैं पूरी तरह से। तो हर जगह पर आप सेम नियम नहीं लागू कर सकते। आपका जो ये कानून था 2020 वाला, इसके तहत भी आपने ये देखना था कि भाई जो हमारे पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर थोड़े से चीज़ें, उसका हिसाब किताब अलग है भाई वहाँ पे, ठीक है, वो थोड़ी सी यहाँ पर और ज़्यादा सेंसिटिव जगह है, वहाँ पे उसके हिसाब से प्रोजेक्ट लगाना चाहिए। ऐसा ना हो कि आप एक प्लेन एरिया में प्रोजेक्ट लगा रहे हो बहुत बड़ा सा, वैसी प्रोजेक्ट आपने ज़बरदस्ती पहाड़ की कटाई करके वहाँ पे लगा दिया।
ठीक है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ये एक स्पेशल फोकस होना ज़रूरी था, लेकिन 2020 के नियम कानून के अंदर में ऐसा कुछ नहीं किया गया। सभी लोगों के लिए सिमिलर लॉज रखे गए, जिसका नुकसान आज हो रहा है। और आज हम यहाँ पर कह सकते हो कि लगातार लोगों की जान जाते हुए, फ्लैश फ्लड आते हुए, लैंडस्लाइड्स होते हुए हम लोग देख पा रहे हैं। और क्लाइमेट चेंज तो एक नई चीज़ आ चुकी है। क्लाइमेट चेंज ने यहाँ पर और नाक में दम कर रखा है। लगातार जो पॉल्यूशन हो रहा है इसकी वजह से हिमालय तेज़ी से पिघल भी रहे हैं। तो हमारा यहाँ पर जो एनवायरमेंटल के प्रॉपर नियम कानून है, यहाँ पर एक सुधार की ज़रूरत है। और सुधार क्या ज़रूरत है? नियम कानूनों को जगह के हिसाब से डिसाइड किया जाए। जो हमारे हिमालयन स्टेट्स हैं वो वहाँ पे हर साल हर साल तबाही मचती है, हर साल हम पे केस पढ़ते रहते हैं, लैंडस्लाइड्स हो गए, लैंडस्लाइड्स के हर साल केस देखते हैं। भाई इन चीज़ों से तो सीखा जा सकता है ना, उसके बाद जाके हम इसको तैयार कर सकते हैं। तो हमें एक नए नियम की आवश्यकता है। तो इसके लिए जो एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट है, इनको जगह के हिसाब से अलग चेंज करके नियम को सामने रखना होगा। पहाड़ी इलाकों के लिए अलग होने चाहिए, नॉर्मल इलाकों के लिए अलग होना चाहिए। नियम ऐसे होने चाहिए कि भाई जो आसपास के लोग हैं उनके ऊपर कोई बुरा असर ना पड़े आपके प्रोजेक्ट का। आपका प्रोजेक्ट डेवलपमेंट के लिए लग रहा है, सही है, क्योंकि देखो प्रोजेक्ट तो ऑब्वियस सी बात है, देश का डेवलपमेंट भी ज़रूरी है। लेकिन ऐसा भी ना हो कि भाई वो प्रोजेक्ट आपने लगाया और बिना कोई रिसर्च करके वो जब प्रोजेक्ट लगा तो तबाही हुई, आपने डैम बनाया, बहुत ज़्यादा हिलना विलना हुआ वहाँ पर, है ना, उसके चक्कर में भूकंप आया और फिर उसके बाद में अगर आप देखोगे तबाही भी बहुत ज़्यादा हुई, आपका डैम भी बेकार हो गया, तबाही भी हुई, लोगों की जान भी गई। तो आपका प्रोजेक्ट भी बर्बाद हो जाए, लोगों की जान भी जाए और आपका पैसा भी गया। तो ऐसा भी ना हो। डेवलपमेंट ज़रूरी है, ठीक है, उसको डेवलपमेंट की तरह देखेंगे, लेकिन उसके लिए यहाँ पर जगह का जो कंडीशन है, उस जगह की जो स्थिति है, उसको भी समझना हमारे लिए ज़रूरी है, जो आज के समय पर हम बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट भी अपने जो केस है उसके अंदर में ऑलरेडी मेंशन कर चुका है कि भैया यहाँ पर जो ये एनवायरमेंटल क्लियरेंस होता है ना, इसको जगह देखकर देने की ज़रूरत है कि भाई कहाँ पे आप प्रोजेक्ट लगा रहे हो, उस जगह की स्थिति समझने की ज़रूरत है। डेवलपमेंट के नाम पे हम कुछ भी नहीं कर सकते, समझ गए। तो ये था यहाँ पे राइटर का कहना। I hope दोस्तों आपको बहुत अच्छे से ये एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट का जो पूरा प्रोसेस है वो समझ में आया। इंपॉर्टेंट आर्टिकल था, स्पेशली यहाँ पर थोड़े बहुत पॉइंट ऑफ व्यूज़ आपको इनके देखने को मिलेंगे जो आपको हेल्प कर सकते हैं, वो मैंने डायरेक्टली आपके साथ में यहाँ पर शेयर कर दिए हैं। तो ये दोस्तों हमारा आज का हुआ डिस्कशन। तो क्या क्या आपने सीखा, इन सबको रिवाइज कर सकते हो, पूरा वीडियो देखना, फिर लास्ट में यहाँ पर पूरे लेक्चर की एक छोटी सी समरी लिखने की कोशिश करना कि भाई ये चीज़ें मैंने आज सीखी हैं, ये ये मुझको हेल्प मिली है, ठीक है। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। अच्छा रुक जाओ, अभी नहीं है, अभी नहीं जा रहे हैं, पहले प्रीलिम्स वाला क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन ये था कि जो ये टर्म है टू स्टेट सोल्यूशन, ये कभी-कभी न्यूज़ में देखने को मिलता है, ये कौन से देश से संबंधित है? तो इसराइल से संबंधित, आपको पता होगा इसराइल पैलेस्टीन के बीच के टू स्टेट सोल्यूशन की हम लोग बात करते हैं, ठीक है। चलो अब करते हैं अंत, बाय बाय, जय हिंद।